हमारी चुनावी यात्रा यथावत जारी है। हरदोई की सदर विधानसभा क्षेत्र की ये सीट है, सपा का गढ़ भी इसको माना जा सकता है। ग्रामीण क्षेत्रों में सब सुनहरा है।
जिन्होंने हिंदुस्तान की गरीब मजदूर आवाम को सड़कों पर रातों रात मरने के लिए छोड़ दिया, उनके मुंह से हाईवे बनने की बात अच्छी नहीं है। और जनता ये जानती है कि भाजपा को हराइए, पेट्रोल डीजल और रसोई गैस में आप सब्सिडी और छूट पाइए।
कांग्रेस और बसपा वो टुकटवा पार्टी बन के रह गए।
समाजवादियों को कि जाएं तो जाएं किस रैली में, किस रथ पे सवार हो। दरवाजे खुले हैं लेकिन चाचा साथ आए कहाँ है, ऑफिशियल रूप से कहाँ है? पार्टी को छोटा दल मान रहे हैं, बड़ा दल मान रहे हैं, गठबंधन करेंगे नहीं करेंगे? आप तो बीजेपी के साथ थे, विचारधारा आपकी हिंदुत्व वाली थी, लेकिन अब आप कांग्रेस के साथ चले गए।
तो ये अटल जी के भी नहीं रहे हैं।
अस्सी रुपये में पेट्रोल हवाई जहाज का मिल रहा है।
कहाँ डलता है अस्सी रुपए में हवाई जहाज का पेट्रोल? 2017 में जब uttar pradesh में उनकी सरकार आई उसके बाद से दंगे देखिए बिल्कुल शून्य हो चुके हैं, लेकिन उससे पहले कितने दंगे होते थे। अभी जो मौतें हो रही है, कस्टोडियल डेथ्स जो हो रही है, उस पर क्या कहेंगे? नमस्कार, News World India के खास कार्यक्रम माहौल गर्म है में आपका स्वागत है। हमारी चुनावी यात्रा यथावत जारी है। पश्चिमी uttar pradesh से होते हुए अवध क्षेत्र में धीरे धीरे हमारी एंट्री हो चुकी है। ऐसे में मैनपुरी के बाद फर्रुखाबाद कवर करने के दरमियान उससे जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम हरदोई जिले में एंटर कर जाते हैं। हरदोई जिले में एंटर करते ही हरदोई की सदर विधानसभा क्षेत्र की ये सीट है, ये वो इलाका है जहां पर आज हम कार्यक्रम कर रहे हैं। हरदोई में अगर हम 2017 की बात करें, 2017 में अगर हम यहाँ मौजूद होते तो सीधा और साफ स्पष्ट नजर आता था कि ये सपा के खेमे की सीट है और सपा का गढ़ भी इसको माना जा सकता है। यहाँ पर अग्रवाल परिवार का जो दबदबा है वो किसी से छिपा नहीं है, उसके सियासी मायने भी कई सारे हैं। लेकिन इस बार चीजें थोड़ी सी पलटी हैं। इस बार सियासी जो पलटफेर है वो दरअसल दिखता है, क्योंकि अग्रवाल परिवार जो है वो अब कहीं ना कहीं बीजेपी के पास पहुंच चुका है। तो ऐसे में यहां पर जो अब सीट है वो बीजेपी समर्थित सपा विधायक की सीट कहलाई जाती है। यहां पर जो विधायक हैं वो नितिन अग्रवाल जी हैं, जो कि नरेश अग्रवाल जी के पुत्र हैं। नरेश अग्रवाल जी सात बार यहां से विधायक रह चुके हैं और उसके बाद 2012 और 2017 में नितिन अग्रवाल साहब यहां से विधायक बने सपा से, लेकिन अब वो धीरे से बीजेपी के खेमे में आ गए हैं। ऐसे में हमारे साथ यहां सदर विधानसभा क्षेत्र में क्षेत्र की जनता मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए आप सभी के लिए कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। इसके साथ ही साथ सम्मानित जनता के साथ साथ सम्मानित नेतागण भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप सभी का परिचय शुरू करवाएंगे, स्वयं परिचय दीजिएगा ताकि जो प्रधानमंत्री जी कहते हैं उसको कायम किया जाए। बताइए।
अंकित गुप्ता, प्रदेश महासचिव, शिवसेना uttar pradesh.
बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। परिचय दीजिए।
कर्मवीर सिंह चौहान एडवोकेट, जिला उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी हरदोई।
बहुत बहुत स्वागत आपका कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप परिचय दीजिएगा।
जितेंद्र वर्मा, जीतू पटेल, जिला अध्यक्ष समाजवादी पार्टी।
ठीक है, आपका बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप परिचय दीजिएगा।
प्रेम प्रकाश वर्मा, प्रदेश प्रदेश सचिव, आम आदमी पार्टी।
ठीक है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप परिचय दीजिएगा।
आशीष सिंह, जिलाध्यक्ष कांग्रेस हरदोई।
कांग्रेस, ठीक है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। अब सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे, समस्याओं के साथ समाधान पर भी बात करेंगे। सबसे पहले जो प्रदेश में सत्ता की चाबी लेकर बैठे हैं और कहीं ना कहीं सदर विधानसभा क्षेत्र में भी आपके पास ही है जो कुछ है, ऐसे में सवाल आपसे बनता है कि जब जमीनी सर्वे करते हैं, थोड़ी सी रिसर्च करते हैं, तो तीन मुद्दे पकड़ में आते हैं। वो मुद्दे दरअसल ये हैं कि सबसे पहले तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो सड़क है उसके बारे में लोग कहते हैं कि खस्ता हाल है, ज़्यादा बेहतरीन नहीं है। दूसरी जो है यहाँ पर जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं उसको लेकर लोग खासा नाराज सा नजर आते हैं। तीसरी है आवारा पशु की, है तो पूरे प्रदेश में लेकिन यहाँ पर ज़्यादा समस्या है ऐसा लोग कहते हैं। इन तीनों पर आप जरा खुलकर बात कीजिए।
देखिए, जो लोग कहते हैं कि सड़कें खराब हैं, वो समाजवादी पार्टी का और बहुजन समाजवादी पार्टी का कार्यकाल देख लें। हमारी सरकार में चाहे आप पिहानी विधानसभा में तीन सड़कें सबसे ज़्यादा खराब थीं, तीनों स्वीकृत हो गई हैं, तीनों का धन आवंटित हो गया है और तीनों सड़कों पे काम हो रहा है। जो कहते हैं मैं स्वयं गया हूं, मैंने देखा है।
ग्रामीण क्षेत्रों में सब सुनहरा है।
एक ग्रामीण क्षेत्र में आप कौन सा ऐसा गांव है हमारे गांव में जो गांव सड़कों से न जुड़ा हो, बिजली से न जुड़ा हो? हो सकता है कि कटियारी के क्षेत्र में उधर गंगा के पार कोई ऐसा गांव हो, लेकिन जनरल चूंकि मैं गांव में रहता हूं, मेरा गांव यहां से 50 किलोमीटर दूर है और मैं प्रत्येक हर शनिवार को मैं अपने गांव जाता हूं। लगातार सारे गांव मुझे लगता है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से जुड़ चुके हैं। ऐसा कोई मेरे यहाँ सबसे छोटा गांव था, मुझे याद है कि गोमती के किनारे था, वह भी गांव पीडब्ल्यूडी की सड़क से जुड़ गया है।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि सब कुछ बढ़िया बढ़िया, सब कुछ ठीक ठीक है। नेताओं से एक एक वर्जन लेंगे, इसके बाद जनता पर आएंगे, आप वेरीफाई भी कीजिएगा और सवाल भी अपने सामने रख दीजिएगा। इन्होंने तो कह दिया कि सब कुछ ठीक है, सब कुछ बढ़िया है। जो भी समस्या दरअसल नजर भी आती हो वो इसलिए आती होगी क्योंकि यहाँ पर सपा के विधायक लंबे समय तक बने रहे, बसपा के बने रहे।
जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है, जनपद का ही नहीं uttar pradesh का ही विकास काम ठप है। समाजवादी पार्टी की सरकार में ही विकास के काम हुए हैं। सौ बेड का महिला अस्पताल हरदोई में बना हुआ है, सपा सरकार की देन है। सौ बेड का ट्रामा सेंटर बना हुआ है, सपा सरकार की देन है। सौ बेड का ट्रामा सेंटर के अलावा आपके जो है जीजीआईसी इंटर कॉलेज, कृषि महाविद्यालय, चौवन जिलों को जो फोर लेन से जोड़ा गया, लखनऊ से लखीमपुर तक, शाहजहाँपुर होते हुए पूरी रोड ये फोर लेन माननीय अखिलेश यादव जी की सरकार में हुआ। इनकी सरकार में कोई काम नहीं हुआ। सपा की सरकार की बनी हुई रोडें जिस पर इनकी सरकार में पैचिंग का कार्य भी नहीं कराया गया, ना उसमें कोई आगे कोई काम हुआ। तो विकास काम कोई नहीं हुए हैं, सिर्फ ढिंडोरा मीडिया में विज्ञापन में झूठ बोल के जनता को भरमाने की कोशिश हो रही है, लेकिन जनता भरमने वाली नहीं है। अब इनके भ्रमजाल में जनता नहीं फंसेगी। 2022 में आठों सीटें हरदोई जनपद की समाजवादी पार्टी के विधायक जीतेंगे और प्रचंड बहुमत में uttar pradesh समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
पलटा देखने को मिलेगा, आप ये कह रहे हैं। ठीक है, चलिए कांग्रेस पर आते हैं। एक बात बताइए, ठीक है कांग्रेस में इस बार इस दफा लग रहा है कि ठीक है थोड़ा जोश नजर आ रहा है, प्रियंका गांधी जी लगातार मोर्चा संभाले हुए हैं, हर जगह पहुंच रही हैं, लखीमपुर, हाथरस, हर जगह पहुंच रही हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि थोड़ी सी देर हो गई? चुनाव बिल्कुल सर पर है, देर नहीं हुई?
काहे की देर हो गई? कैसे देर हो गई? जो सत्ता में थे उन्होंने क्या कर लिया? अभी सड़कों की बात हुई, जिन्होंने हिंदुस्तान की गरीब मजदूर आवाम को सड़कों पर रातों रात मरने के लिए छोड़ दिया, उनके मुंह से हाईवे बनने की बात अच्छी नहीं लगती। नहीं, हाईवे पर तो गरीब नंगे पैर चलता रहा, किस हाईवे की बात कर रहे हैं आप? दूसरी बात, सड़क का मैं उदाहरण दे रहा हूँ, आप अभी लखनऊ रोड जाइएगा, बहलोली सरैया होकर रोड निकलिएगा, बहुत सुंदर मिलेगी आपको। बिल्कुल जो समाजवादी पार्टी के उस समय राज्यसभा सांसद थे, जो समय भाजपा की गोद में बैठे हैं और जिनको मंदिर में दारू बांटने का भाजपा ने इनाम दिया, विधान उनके बेटे को विधानसभा को उपाध्यक्ष बना दिया समाजवादी पार्टी के विधायक को। तो यहाँ सपा और भाजपा का गठबंधन है, फ्रेंडली फाइट है, इस पर आप समझ लीजिए। और जनता ये जानती है कि भाजपा को हराइए, पेट्रोल डीजल और रसोई गैस में आप सब्सिडी और छूट पाइए, समझ रहे हैं आप। प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में uttar pradesh के अंदर कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता दिन रात आम आदमी की लड़ाई लड़ रहा है। आपने देखा कि हमने लॉकडाउन से लेकर नोटबंदी से लेकर सारे मुद्दों में जनता के साथ हम खड़े रहे, उनकी मदद की, हमारे लोगों पर मुकदमे लिखे गए, हमारे अध्यक्ष जी भी जेल में रहे, प्रियंका दीदी को भी बार बार पीड़ितों के यहाँ जाने से रोका जा रहा। तो कांग्रेस खड़ी हो रही, कांग्रेस मजबूत हो रही है और आम आदमी की आवाम कांग्रेस के साथ है। पत्रकारों पर सच दिखा दो, पत्रकारों पर मुकदमे लिखे जा रहे, अभी तो नहीं बचे उससे आपके लोगों पर।
ये जानना चाह रहा हूं, आप कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी जो है वो दरअसल बीजेपी के साथ ही मिलकर गोलबंदी करके चुनाव लड़ रही है। पिछली बार आपके दोस्त थे, इस बार उनके दोस्त बन गए, आपसे कहां दरार तकरार हो गई?
नहीं, हमारे दोस्त थे तब थे ना, लेकिन अब दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति यह है कि एक समाजवादी पार्टी का राज्यसभा का सांसद जिसको सदन के अंदर रम में राम दिख जाएं, उसके बाद फिर उनको समाजवादी पार्टी का उनका बेटे का विधायक भारतीय जनता पार्टी के मन से पावन श्रवण देवी के मंदिर में दारू बांट दे और उस दोनों दल ही उस पर कार्रवाई करने के बजाय हरदोई के अंदर उसको विधानसभा उपाध्यक्ष के पद से नवाज दे, तो इससे ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति क्या हो सकती है।
चुनाव हार गए थे इसलिए। तो ऐसा तो आपकी पार्टी से भी देखा गया, जितेंद्र प्रसाद जी निकल कर आपके बीजेपी में
नहीं, वो चले गए, लेकिन कम से कम वो जो घटना मैं आपको बता रहा हूँ कि हम अगर मंदिर में आस्था रखते हैं तो मंदिर में दारू बांटने वालों को प्रमोट तो नहीं करना चाहिए था।
चलिए ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि हाँ ठीक है।
कांग्रेस और बसपा वो टुकटवा पार्टी बन के रह गए, ये दोनों मिलकर बीजेपी का वोट काटेंगे। समाजवादी पार्टी प्रचंड बहुमत में सरकार बनाने जा रही है और जनता सरकार बनाने जा रही है। देख रहे हैं लगातार विजय यात्रा निकल रही है, लगातार माननीय अखिलेश यादव जी की रैलियां हो रही, हर जात
अखिलेश यादव जी रैली निकाल रहे हैं, उसके साथ ही साथ पैरेलल में शिवपाल सिंह यादव भी रैली निकाल रहे हैं। अब समझ में नहीं आ रहा कि समाजवादियों को कि जाएं तो जाएं किस रैली में, किस रथ पे सवार हो।
चाचा भी साथ में लगातार बयान आ रहे हैं। अभी अभी और सुन लीजिए, और भी कई छोटे दल, बड़े दल से कोई गठबंधन नहीं करेगी समाजवादी पार्टी।
दरवाजे खुले हैं लेकिन चाचा साथ आए कहाँ है, ऑफिशियल रूप से कहाँ है?
अन्य छोटे दल भी समाजवादी पार्टी के साथ हैं और सरकार बनने जा रही है।
आम आदमी पार्टी को छोटा दल मान रहे हैं, बड़ा दल मान रहे हैं, गठबंधन करेंगे नहीं करेंगे?
अब आम आदमी पार्टी तो पहली बार आई है, एंट्री फीस जमा करें पहले पब्लिक के पास।
चलिए ठीक है, तो आपसे कह रहे हैं कि आप इंट्रोडक्टरी फेज में पहले एंट्री फीस जमा करिए, पार्टी कार्यालयों को खड़ा कीजिए, स्थापित कीजिए, तब जाकर कहीं चुनाव की दुर्दशा जो है या दूर की दशा है उसको देखिएगा।
देखिए, जिस तरीके से इन्होंने कहा है, देखिए आम आदमी पार्टी में दिल्ली में लोगों ने पूरी इंडिया और पूरा देश जान रहा है कि आम आदमी पार्टी ने क्या किया है। देश के जो है वहाँ देखिए उसकी जो है दिल्ली की तस्वीर और तकदीर दोनों बदली है।
क्या किया है इसको बताते चलिए।
शिक्षा की व्यवस्था
आजकल तस्वीरें, जो आपने तस्वीर और तकदीर का जिक्र किया, तस्वीरें आजकल दरअसल ये आ रही है कि यमुना में स्मॉग जो इतना ज्यादा दिखाई दे रहा है, पॉल्यूशन देखिए कितना ज्यादा हो रहा है, वो तस्वीरें ज्यादा आ रही हैं आजकल।
देखिए वो बात देखिए जैसे शिक्षा को लेकर के
नहीं, शिक्षा नहीं, पहले उसी पर रहते हैं, तस्वीरों पर।
देखिए ये तो वहाँ पे जो जो सरकार है इस समय भारतीय जनता पार्टी देखिए पूरी तरीके से
भारतीय जनता पार्टी ने आम आदमी पार्टी है ना दिल्ली में तो।
नहीं दिल्ली में है, लेकिन उनके अंदर में जो जो कानून व्यवस्था है, जो
नहीं, कानून व्यवस्था भी आपके अंडर में नहीं आती, साफ सफाई भी आपके अंडर में नहीं आती, आपके अंडर में जो कुछ आता है उस पर क्या काम है?
देखिए जितना करना था उतना केजरीवाल कर रहे हैं और उन तीन बार मुख्यमंत्री बने हैं। और यहाँ पर भी शिक्षा को लेकर के, सुरक्षा को लेकर के जो भी
शिक्षा सुरक्षा, शिक्षा की तो बात ठीक है, सुरक्षा का तो दायित्व आपने निभाया ही नहीं दिल्ली में। आप कहते हैं ये तो केंद्र के अंडर में, ठीक है केंद्र के अंडर में है, तो ऐसे में यहाँ पर कैसे देंगे आप, कैसे इतना कॉन्फिडेंट हो सकते हैं?
के लिए कैमरे लगा दिए गए सुरक्षा के लिए। जब हमारे यहाँ अंडर में पुलिस नहीं है तो वहाँ जगह जगह चौराहे।
ठीक है, बहुत सरल इन्होंने उपाय बता दिया, सुरक्षा को लेकर कैमरे लगा दिए, कैमरे लगवा दीजिए आप भी हर जगह, हर नुक्कड़, हर गली चौराहे पर।
देखिए, केजरीवाल जी पूरा झूठ झूठ बोलते हैं, क्योंकि देश की जनता बहुत भावुक है, दिल्ली की जनता को उन्होंने गुमराह किया है।
ये कहते हैं कि आप गुमराह करते हैं, समाजवादी पार्टी लगातार कहती है कि आप गुमराह कर कर सीट ले जाते हैं, और जैसी बात आप कह रहे हैं कि भावुक है, वो कहते हैं कि जनता भावुक है, आप गुमराह करते हैं।
अभी हमारे कांग्रेस के हमारे जिलाध्यक्ष जी ने कहा, आशीष जी ने, आशीष जी बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, व्यक्तिगत रूप से बहुत अच्छे आदमी हैं। इनका कोई पूर्व जन्म का इनका एक पाप है जो एक कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। इन्होंने भी कहा कि माननीय नरेश अग्रवाल जी को बोतल में दिखाई देता है, उन्होंने ऐसा किया वैसा किया। मैं ये सबसे पहले कहना चाहता हूँ, देखिए माननीय नरेश अग्रवाल जी हरदोई के नहीं प्रदेश के नेता हैं, व्यक्तिगत टिप्पणी उन पर मैं नहीं करता। कांग्रेस के स्कूल में वो पढ़े थे,
जब उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था तब आप भी उग्र हो गए थे काफी।
कांग्रेस के स्कूल में नरेश अग्रवाल जी पढ़े थे और समाजवादी और बहुजन समाज पार्टी ने उनको पाल पोस करके बहुत बड़ा किया। भारतीय जनता पार्टी उनको संस्कारित कर रही है, इनको क्या कष्ट है? भारतीय जनता पार्टी उनको संस्कारित कर रही है, इनको क्या कष्ट है?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जो भी आपके में आएगा, निर्मल गंगा में आएगा, वो प्योर हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा।
अभी बिल्कुल हम देखिए, मेरा काम सिर्फ सत्ता, मेरा काम सत्ता परिवर्तन नहीं, मेरा काम हमारी
ठीक है, तो जितने भी गुंडे माफिया जो आप कहते हैं कि उन पार्टी में गुंडे हैं माफिया, सबको अपनी पार्टी में लीजिए, पवित्र करिए।
देश में दो, दो ही विचारधारा थी, एक विचारधारा थी देश को आजाद करने की और एक विचारधारा अंग्रेजों की थी। तो जब देश आजाद हुआ उसके बाद जब कांग्रेस की सरकार बनी तो भारतीय जनता पार्टी आज जिस जिस मुद्दे पर काम कर रही है, जिस विचारधारा को लेकर चल रही है, माननीय श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी कांग्रेस के ही उद्योग मंत्री थे, लेकिन मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति लियाकत समझौते पर जवाहरलाल नेहरू को उन्होंने सदन में इस्तीफा दिया और जनसंघ की स्थापना की।
नहीं ठीक है, इतिहास में इतना इतिहास में नहीं घुसेंगे। आपने एक छोटी सी बात कही, उसको लेकर टिप्पणी है। आपने कहा कि नरेश अग्रवाल जी हमारी पार्टी में हम संस्कृत करने का उनको काम कर रहे हैं। ऐसे में आप ये समझाने की कोशिश कीजिएगा कि आपकी पार्टी में अगर पवित्र आने का इतना बढ़िया सिस्टम है तो फिर जितने भी गुंडे माफिया आप जो कहते हैं विपक्षी पार्टियों में है, दूसरी पार्टियों में है, उन सबको अपनी पार्टी में लीजिए, उनको पवित्र करिए।
आप ये बताइए कि बहुत सारे ऐसे सांसद और विधायक हमारे हैं जो पिछली बार अन्य दलों से आए थे। हमारी पार्टी का ऐसा कौन सा विधायक, कौन सा सांसद है जो थाने में किसी दरोगा को मारता है, किसी का अपहरण करता है? आप ये बताइए।
ये कुलदीप सेंगर और तमाम झड़ी लगा देंगे, ठीक है। हाँ
देखिए ना,
इन अरे भाई सुन लीजिए, इंस्पेक्टर इनके विधायक को पांच कंटाप मार के निकालता है कमरे से और कहता है दोबारा और कुछ बोलोगे तो हड्डी पसली तुम्हारी तोड़ देंगे, बुढ़ापे में जुड़ेंगे नहीं। दूसरी बात, ये विकास के मुद्दे बात नहीं करते। सौ नंबर माननीय अखिलेश यादव जी की देन, दस नब्बे माननीय अखिलेश यादव जी की देन, एक सौ आठ एक सौ दो एम्बुलेंस माननीय अखिलेश यादव।
नाम बदल के टैग लगा तो लिया इन्होंने अपना।
सुन लीजिए, लखनऊ में इंटरनेशनल स्टेडियम माननीय अखिलेश यादव जी की देन, मेट्रो माननीय अखिलेश यादव जी की देन, तीन सौ छिहत्तर एकड़ का एशिया का सबसे बड़ा पार्क माननीय अखिलेश यादव जी की देन, चौवन जिलों को किसने जोड़ा? सपा सरकार ने जोड़ा। तीन लाख दस हजार लोहिया आवास माननीय अखिलेश यादव जी ने दिए, अट्ठारह लाख बच्चों को लैपटॉप माननीय अखिलेश यादव जी ने दिए, सात लाख लड़कियों को साइकिल दी, सात लाख मजदूरों को साइकिल दी। हर क्षेत्र में विकास काम हुआ।
ठीक है, इतना जब इतना इतना जब इतना ऐतिहासिक, इतना कीर्तिमान बड़ा रचा गया था, उसके बावजूद इतनी बुरी हार क्यों हुई?
इसका भी जवाब है मेरे पास। ये जनता को भरमाने में सफल रहे और भ्रमित करने में सफल रहे, इसलिए सरकार में आए। लेकिन जनता ने जब हकीकत देखी, गंगा नदी में लाशें तैर रही हैं, हिंदू मुस्लिम को अपने अपने धार्मिक संस्कार के हिसाब से अंतिम संस्कार के लिए सामग्री नहीं उपलब्ध हुई, बॉडियों को कुत्तों ने नोच के खाया, कोरोना काल में गरीब मजदूर पैदल आए, चलते चलते मर गए, uttar pradesh के निन्यानवे मजदूर मरे, इन्होंने एक रुपया उनकी मदद नहीं की। अखिलेश जी ने सरकार में न रहते हुए एक एक लाख उन पीड़ित परिवारों के मजदूरों के परिवारों को एक एक लाख रुपया दिया। शिक्षा व्यवस्था इनकी सरकार में ठप हो गई, हर चीज में इतनी महंगाई हो गई, आम जीवन जीना लोगों का दूभर हो गया।
दुश्वार हो गया, दुश्वार हो गया। ठीक है, शिवसेना से भी हमारे एक साथी यहाँ पर मौजूद है। शिवसेना का दरअसल यहाँ पर रोल समझने की कोशिश करूंगा uttar pradesh में। आप महाराष्ट्र की बात करूं जहां पर आपका जो कैडर है वो बहुत मजबूत है, महाराष्ट्र में आप कांग्रेस के साथ है, uttar pradesh में क्या कांग्रेस के साथ ही कुछ मिली भगत चल रही है?
अब ये राष्ट्रीय नेतृत्व का फैसला रहेगा कि हम क्या करेंगे दो हज़ार बाईस के चुनाव में। रही बात, अभी हमारी एक बात हो रही थी हरदोई जिले के एक नेता की बात, नरेश चंद्र अग्रवाल की, दो हज़ार से सन दो हज़ार से लेके अब तक ये संस्कारित करते घूम रहे हैं उनको, ठीक है। सन दो हज़ार में तेईस जनवरी सन दो हज़ार को प्रतिमा सुभाष चंद्र बोस की उखाड़ी गई थी, ये सरकार आज आ गई है, ठीक है। वो प्रतिमा तेईस सालों से सदर मालखाने के अंदर बंद है, जिसका मुकदमा मैं लड़ा हूँ, डीजे कोर्ट ऑर्डर किया है। एक सौ सात सोलह एक सौ इक्यावन में नेताजी की प्रतिमा का चालान करवाया गया, उनका चश्मा तोड़ा गया, आज तक वो प्रतिमा नहीं लगा पाए। आजादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ में जब अमृत महोत्सव की बात करते हैं, अंडमान निकोबार में वहां पर स्मारक बनाने की बात करते हैं, सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा को तेईस साल से बंद करेंगे, क्या यही संस्कार इनका है? इनका कोई संस्कार नहीं है। राम मंदिर के लिए हमने हमने आरडीएक्स लगाया था बाबरी मस्जिद में, हमने गिराया था, ये तो सब बैकफुट पे आ गए थे। बाला साहब ठाकरे एक मर्द थे, हिंदुत्व की बात करना और गंगा के घाट पर लगातार हिंदू आ, समाज की बॉडीज को जिस तरीके से उनका अपमान हुआ है, इन्होंने हिंदू संस्कृत और भारत की संस्कृति को अपमानित करने किया।
नहीं चलिए, ये तो आपने बहुत कॉम्प्लिकेट कर दिया कि हमने आरडीएक्स लगाया था, वो चीजों पर नहीं जाएंगे। ये बताने की कोशिश कीजिएगा दरअसल।
नहीं तो नेताजी को क्यों नहीं रिहा कर रहे?
नहीं
सुभाष चंद्र बोस को तेईस साल से सदर माल खाने के अंदर बंद करे पड़े हैं, पूछ तो रहे हैं इनसे।
डीजे कोर्ट का आर्डर हम लेके आए हैं, दो हज़ार से आज तक दो हज़ार बाईस आ गया है, बाईस साल से नरेश चंद्र अग्रवाल को ये संस्कारित कर रहे हैं, तो क्यों नहीं उन्हीं की वजह से तो नहीं हो रहा है?
नहीं ठीक है, बीजेपी का फिर ऐसे में ऐसा तर्क आ जाएगा कि वो बाला साहेब की जो आप बात कर रहे हैं वो पार्टी आप रहे ही नहीं, आप तो बीजेपी के साथ थे, विचारधारा आपकी हिंदुत्व वाली थी, लेकिन अब आप कांग्रेस के साथ चले गए,
नहीं तो ये तो ये अटल जी के भी नहीं रहे हैं, ये अटल जी के, की बात कर रहे हैं, ये आडवाणी जी को बैकफुट पे ले आए हैं, जोशी जी का क्या हाल है?
इसलिए आप भी ले आए।
नहीं हमने नहीं, हमारा वचन हुआ था, हम पैंतीस साल आपके साथ रहे, ढाई ढाई साल का हमारा पैक्ट हुआ था, क्यों नहीं
यहाँ uttar pradesh में भूमिका समझाने की कोशिश कीजिएगा, सिर्फ एंटी बीजेपी है या फिर किसी के साथ भी है, कुछ करेंगे भी?
जी? पूरा विपक्ष एक है, महंगाई के चक्कर में और देश को लूटने का काम तीन सौ कंपनियों ने बेच दिया है।
नहीं तो विपक्ष है कि ये समझाइए, कांग्रेस के साथ है कि सपा के साथ है कि बसपा के साथ?
तो फिर कंगना रनौत का बयान ले लीजिए, सही
कंगना रनौत का बयान नहीं, किसके साथ है? कांग्रेस के साथ है, सपा के साथ है, बसपा के साथ?
हम जनता के साथ हैं,
जनता के साथ नहीं है, जनता तो आपको वोट देगी, ये बताइए किसके साथ हैं आप?
हम हमारा गठबंधन अगर होगा तो कांग्रेस पार्टी के साथ होगा, हम इनके साथ।
ठीक है, कांग्रेस के साथ होगा अगर गठबंधन होगा तो, तो शिवसेना यहाँ भी आपके साथ आना चाहती है, इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
ऐसी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है। कांग्रेस पार्टी प्रियंका गांधी के नेतृत्व में अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ेगी।
ठीक है, तो इन्होंने तो बिल्कुल दरकिनार कर दिया आपको, इन्होंने कहा कि कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है, बिल्कुल साथ रखना नहीं चाहते, अकेले दम पर खुलकर चुनाव लड़ेंगे।
तो फिर ये भी हम आपको बता दें, अगर ऐसा होता है तो महाराष्ट्र की सरकार भी गिर जाएगी।
ठीक है, ये कह रहे हैं कि अगर ऐसा होता है तो महाराष्ट्र की सरकार भी गिर जाएगी। चलिए ठीक है, ऐसे में जनता से अगर कोई भी कुछ भी सवाल करना चाहे, कुछ भी बातचीत रखना चाहे तो वो कर सकता है। ठीक है, ऐसे में हम वापस नेताओं पर आते हैं। एक चीज मैं जानने की कोशिश करूंगा, अखिलेश यादव जी ने कहा है कि बीजेपी की जो सरकार है वो दरअसल लुभावने वादे, झूठे वादे करके सत्ता में तो आ गई, लेकिन इस बार खदेड़ा होने वाला है, इस बार आप खींच कर बाहर कर दिए जाओगे, ऐसा वो कह रहे हैं।
देखिए, अखिलेश यादव जी ने अभी हमारे समाजवादी पार्टी के जिलाध्यक्ष ने बताया कि अखिलेश यादव ने इतनी साइकिलें बांटी, इतने लैपटॉप बांटे, इतने आवास बांटे, मैं तब वो क्या कर रहे थे? वह भी तो जनता को लुभा रहे थे। देखिए जो भी, मेरी बात सुनिए, देखिए हम हमारी सारी योजनाएं भी इन्होंने कहा कोरोना काल में झूठ बोल रहे हैं कि लाशें तैर रही थी, लोगों को इलाज नहीं मिल रहा था।
तभी आप भी लुभा रहे हैं, आवास बांटकर, सिलेंडर बांटकर सब आप भी लुभा रहे हैं।
अब मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष जब इस देश में या प्रदेश में कोरोना से लोग मर रहे थे, दम तोड़ रहे थे, तो ये कहाँ थे, किसके साथ थे? ये विदेश में थे या देश में थे?
जवाबदेही किसकी है वैसे? आपकी है?
जवाबदेही है uttar pradesh के मुख्यमंत्री के है। uttar pradesh के मुख्यमंत्री प्रत्येक जिले में उन्होंने प्रत्येक जिले में उन्होंने अपने दौरे किए, जो भी हो सकता था uttar pradesh में, यहाँ हमारे यहाँ ही नहीं, देश में नहीं, प्रदेश में नहीं।
नहीं, इस बात से तो आप इत्तेफाक रखते होंगे क्योंकि आप कोरोना की तरफ बार बार जा रहे हैं, आप कोरोना पर बार बार जा रहे हैं, इस बात से तो आप इत्तेफाक।
ऑस्ट्रेलिया के भी प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना पर uttar pradesh के मुख्यमंत्री
एक मिनट रुकिए, एक मिनट, देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा है, देखिए अगर कोई स्पीच, देखिए कोई स्पीच नहीं चलेगी, रट के आएंगे तो स्पीच नहीं चलेगी। आपने कोरोना का जिक्र कर दिया, इन्होंने आपने कहा कि कहाँ लाशें तैर रही थी, हॉस्पिटल में सुविधाएं इतनी अच्छी थी, आप ये बात सच में कहते हैं?
देखिए, जब कभी कोई महामारी आएगी, जब भी कोई महामारी आएगी, जैसे अभी हमको पता है कि सौ लोगों को मुझे भर्ती कराना है, सौ लोगों सौ लोगों को मुझे भर्ती कराना है तो सौ लोगों की व्यवस्था की जा सकती है। लेकिन जब देश में कोई भी महामारी आती है तो सारे संसाधन कम हो जाते हैं। जैसे आपके घर में विफल कतई नहीं रहे, हम सफल रहे, आज भी हम सफल हैं।
आप विफल रहे।
आज भी सर्वाधिक पूरे विश्व में कोरोना का टीकाकरण करने में हम नंबर एक पर हैं। कोरोना पर सफलता पाने में आज भी अमेरिका अपने को संभाल नहीं पाया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, वो कुछ कहना चाह रहे हैं, कहिएगा अभी।
भाई आप बताइए, आप सोचिए कि कोरोना के अंदर लोग ऑक्सीजन की कमी से खत्म हुए, सदन में करो नहीं नहीं कोई कोरोना से मौत नहीं। ऐसा कौन हरदोई के अंदर गली मोहल्ला परिवार गांव नुक्कड़ बचा है जहां कम से कम दो घरों में से एक घर में मौत कोरोना के अंदर ना हुई हो।
अच्छा, राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में हुई है।
आज सब जगह हुई, लेकिन हमारी व्यवस्था वहाँ देखिए, आपने आलोचना कर पाई वहाँ? आपने कर पाई? यहाँ सड़कों पे लोग मर गए, लाशें नहीं मिली, लोग यहाँ सांडी वाले शमशान रोड पे टिकटियाँ रखी थी लाइनों में, निकला नहीं, घर में बैठ के ताली और थाली बजा रहे थे और कह रहे थे कोरोना ठीक हो जाएगा, टीन टीन टब्बड़ बजवा दिया और अब हिंदुस्तान को कबाड़ किए दे रहे, रोजगार छीन रहे, महंगाई छीन रहे। अपराध के मामले में आप देखिए uttar pradesh के अंदर मैं स्पष्ट कहना चाहता हूँ, विकास का इनकाउंटर हुआ, उसके बाद जितने भी जितने भी हत्याएं हुई हैं दलित पिछड़ों की, वो तो हुई, मैंने हम विकास की बात करें, विकास का ही इनकाउंटर हो गया साढ़े चार साल में।
विकास दुबे की बात करिए आप।
उसके बाद जितनी भी हत्याएं हुई हैं उससे ज्यादा ब्राह्मणों की हत्याएं हरदोई में पिछले चार दस तीन दशकों में हुई हैं।
ठीक है, ठीक है, चलिए देखिए, आप एक चीज समझने की कोशिश करिएगा, आप सिर्फ शिक्षा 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 करते रह जाते हैं, लेकिन ये लोग कितने बड़े बड़े मुद्दों पर एक दूसरे की टांग खींच ले जाते हैं। आप कैसे इनसे लड़ाई लड़ पाएंगे?
देखिए ऐसा है, जो कह रहे हैं कि अभी भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता बोल रहे थे, उन्होंने कहा था कि केजरीवाल झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, तो ये तो पता ही होगा कि, कि जो भी केजरीवाल ने जो किया है। अब ये हमें बताइए कि किसानों के लिए हवाई जहाज़ का जो डीजल पेट्रोल है अस्सी रुपये में मिल रहा है, और जो किसानों के लिए जो चलने के लिए वो सौ रुपये में है। आप ये समझिए कि महंगाई, ये देखिए जो यहाँ के लोग लेवल के लोग हैं, जो जिनको सुविधा मिलनी चाहिए उनको उनको जो है कि अस्सी रुपये में पे, पेट्रोल हवाई जहाज़ का मिल रहा है।
कहाँ डलता है अस्सी रुपए में हवाई जहाज का पेट्रोल?
हवाई जहाज़ का पेट्रोल का अस्सी रुपये का दाम में है और यहाँ पे सौ रुपये में खरीद रहा हमारा किसान भाई है।
आप ये क्या करेंगे, फ्री देंगे?
फ्री का इसको कम करना चाहिए। भारतीय भारत
कम करेंगे, कम करेंगे, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा कुछ और, कुछ और है आपके पास? पिटारे में क्या क्या है?
पिटारे में हमारे में यह है कि तीन सौ यूनिट हमारी अगर
तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त। आप पंजाब में चुनाव होते हैं वहां पहुंच जाते हैं, तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त। आप गोवा में चुनाव होते हैं वहां पहुंच जाते हैं, दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली। दिल्ली में चुनाव होते हैं, तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त। अरविंद केजरीवाल आईआरएस अधिकारी थे या फिर कहीं पर बिजली विभाग में कोई अधिकारी रहे हैं? ये बिजली कैसे मुफ्त बांटते रहते हैं हर जगह?
नहीं, बिजली भी मुक्त कर रहे हैं, शिक्षा व्यवस्था भी फ्री कर, बिल्कुल कर रहे हैं।
मुफ्त कर रहे हैं,
और वहाँ पे हर हर मोहल्ला
ये क्या है? ये मार्केट है, कोई भिंडी बाजार है कि यहाँ पर सेल लगी, हर चीज मुफ्त मुफ्त मुफ्त? कैसे देंगे मुफ्त? क्या है,
मुफ्त हम लोग कर रहे हैं ना। जो जो इस समय जो बंदर बांट हो रहा है, ये सरकार में जो बंदर बांट करके कर रहे हैं, इधर से जो जीएसटी और जो बढ़ा करके कर रहे हैं, उसी का जो पैसा।
कैसे करते हैं आप? ठीक है, आप सीधे सीधे तौर पर समझा दूं तो जनता का पैसे को जनता तक पहुंचाएंगे, ठीक है। इसको मुफ्त मत नाम दीजिएगा, मुफ्त नाम देना ठीक नहीं है, ठीक है। जनता भीख नहीं मांगती, आप मुफ्त नहीं दे सकते किसी को भी कुछ भी, ठीक है।
आपकी सरकार दिल्ली में है और कई राज्यों में कांग्रेस की सरकार है। मैं कांग्रेस के जिलाध्यक्ष से पूछना चाहता हूँ,
आपकी सरकार यहाँ पर, आपसे सब सवाल करेंगे, रुकिए आप थोड़ी देर रुकिए, थोड़ी देर रुकिएगा, थोड़ी देर रुकिएगा। आप पर समाजवादी पार्टी पर एक थोड़ी देर, थोड़ी देर देखिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं आप पर ही आ रहा हूँ, आप पर ही आ रहा हूँ, आप पर ही आ रहा हूँ, आप पर ही आ रहा हूँ।
डीजल पेट्रोल पर इन्होंने
एक सवाल आपसे रहेगा, बीजेपी कह रही है कि दरअसल 2017 में जब uttar pradesh में उनकी सरकार आई उसके बाद से दंगे देखिए बिल्कुल शून्य हो चुके हैं, लेकिन उससे पहले कितने दंगे होते थे। मुजफ्फरनगर दंगा, कानपुर की बात करते हैं, आगरा की बात करते हैं, तमाम जगहों का जिक्र करते हैं एक ही सांस में। तो दंगे जो है इन लोगों ने रोकने का काम किया, ये ऐसा कह रहे हैं।
दंगे भी हो रहे हैं और दंगा कराने वाले सरकार में है।
एक दंगा बता दें जहां हुआ हो पूरे
दंगे भी हो रहे हैं और दंगा
हाँ ठीक है, क्या कह रहे हैं आप?
एक दंगा बता दें, एक दंगा
एक दंगा बता दीजिए, ठीक है,
नहीं बोलने दो।
बता दें,
एक दंगा बता
क्यों मुजफ्फरनगर में दंगा नहीं हुआ?
वो तो आपकी सरकार में हुआ।
कब हुआ? आपकी सरकार में हुआ।
दलित और क्षत्रिय के बीच दंगा नहीं कराया इन्होंने।
आपके आपकी सरकार में
ये लगातार दंगे भी करा रहे हैं और दंगे कराने वाले सरकार में भी हैं। अब क्यों नहीं लगवाते एक हजार रुपए का cylinder? Thank you Modi ji. सौ रुपए का डीजल क्यों नहीं कराते?
दंगों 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 पर दंगों पर जिक्र
अब थैंक यू कराए। लगातार दंगे हुए, कैराना में पलायन हुआ, अभी भी हो रहा है लगातार। झूठ ना बोले। कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था ऐसी है जो दंगे से कम नहीं है।
ठीक है, ये कह रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप कह रहे हैं कि कैराना में पलायन हो रहा है, कैराना में पलायन होता है, अगर हो रहा है तो ये तो इनके फायदे का सौदा हो जाता है कई दफा। हाँ
सुनिए, कानून व्यवस्था ऐसी इनकी सरकार में चौंतीस वकीलों की हत्या साढ़े चार साल में, चौंतीस पुलिस वालों की हत्या, दो सौ समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं की हत्या, चौदह भाजपा नेताओं की हत्या, तेरह बसपा के नेताओं की हत्या, दो सौ लड़कियों की गैंग रेप के बाद हत्या। किस मुंह से कहते हैं कानून व्यवस्था अच्छी है? कानून व्यवस्था ही दंगा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। इन्होंने कहा कि आपकी सरकार में दरअसल मौतें बहुत हुई हैं और कस्टोडियल जो मौतें हुई हैं उनका भी जिक्र आजकल होने लगा है कासगंज की घटना के बाद से। तो ये सब क्या हो रहा है, इसको लेकर ये पूछ रहे हैं।
समाजवादी पार्टी की सरकार में अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री थे और उनके बंगले के पीछे पूरा इतिहास आप देख लेंगे आप लोग,
नहीं नहीं, अभी अभी का बता दीजिए, कासगंज की घटना पर वो भी जिक्र कर रहे हैं, तो ये कस्टोडियल जो मौतें हो रही हैं इस पर क्या कह रहे हैं आप?
बंगले के पीछे इनके बंगले,
नहीं नहीं, इनके बंगले के पीछे कुछ भी हुआ हो, नाच गाना कुछ भी हुआ हो, मुझे नहीं मतलब है। आप ये बताइए अभी जो मौतें हो रही है, कस्टोडियल डेथ्स जो हो रही है, उस पर क्या कहेंगे?
अगर कस्टोडियल कोई भी मौत हुई होगी उसकी जांच होगी, चाहे जितना बड़ा
जांच की आंच कब तक रखेंगे आप? जांच होगी, जांच होगी, लोग मरते रहेंगे, आप जांच कराते रहेंगे।
ऐसा नहीं, इन्होंने कभी भी अपने आ, इनकी इनकी सरकार के मंत्री, इनकी सरकार के मंत्री थे।
ढाई फुट पर योगी की
अभी आपने कल देखा गायत्री प्रसाद इनकी सरकार के मंत्री थे, आप उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर पाए, आप नहीं कर पाए।
नहीं नहीं, आप ये बताइए जो कस्टोडियल डेथ्स हुई है उस पर क्या कहेंगे?
मेरी सरकार में, एक मिनट, आप
नहीं नहीं, देखिए एक मिनट, एक मिनट, सुन, देखिए, सु, देखिए सुन लीजिए, सुन लीजिए, जब आपके पास माइक आएगा तब आप बोल लीजिएगा, तब आप बात को रख लीजिएगा, एक एक करके, एक एक करके। हाँ ठीक है, एक
किसानों पर
मेरे आपकी सरकार के, आपकी सरकार के गायत्री प्रसाद मंत्री थे, आपने उन पर कार्रवाई नहीं की। हमारी सरकार अरे हो गई, ये कब जांच कब शुरू हुई, किसकी सरकार में जांच शुरू हुई?
कार्रवाई तो हो गई, उम्र कैद हो गई, वो ठीक है। अब
आज आदेश हुआ, लेकिन पांच साल तक इनकी सरकार में मंत्री रहे वो।
ठीक है, हाँ
राइफल से गोली चली, फॉरेंसिक रिपोर्ट में जब आ गया वो केंद्रीय गृह मंत्री का लड़का तो अरेस्ट नहीं होगा। गुंडा तो आपके मंच पर बैठा है, दंगाई तो आपके मंच पर बैठा है और सरकार ही दंगे वाली है, तो क्या बात करते हैं? किसानों की छाती।
ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। अब तो टोपी आ गई, आप समझाइए जरा इन लोगों को, ये एक दूसरे पर दंगे के आरोप लगा रहे हैं, कस्टोडियल डेथ्स के आरोप लगा रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। इस सब चीजों का काउंटर करने के लिए, काबू करने के लिए कुछ है मशीनरी?
बिल्कुल, देखिए काउंटर करने के लिए जिस तरीके से ये लोग कह रहे हैं कि दंगा नहीं हो रहा, इनकी सरकार में दंगा नहीं हो रहा,
नहीं, आप कैसे काबू कर पाएंगे? ये बहुत बड़ा प्रदेश है, चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस करोड़ की जनता है यहाँ पर।
नहीं तो हमने किया है कब्जा।
कहाँ?
हमने दिल्ली में जो हमारी सरकार है वहाँ हम लोगों ने बता तो रहे हैं, मोहल्ला क्लिनिक हर चौराहे पे कैमरा लगा रखा
अरे दंगे का मोहल्ला क्लिनिक से क्या लेना? ठीक है चलिए ठीक है।
दंगे कहाँ हो रहे हैं? दंगे कहाँ हो रहे हैं?
दिल्ली राइट्स तो हर किसी ने देखी,
नहीं तो दिल्ली में कहाँ दंगे हो रहे हैं? कहाँ?
दिल्ली राइट्स, दिल्ली राइट्स, दिल्ली में दंगे हर किसी ने देखी। चलिए ठीक है, यहीं की बात करता हूँ, ठीक है यहीं पर बात करते हैं। ये समझाने की कोशिश करिएगा कि इनके पास तमाम मुद्दे हैं। बीजेपी मंदिर के नाम पर कह रही है, मंदिर के नाम पर, राम के नाम पर वोट भी मांगेंगे वो, ठीक है मांगेंगे। उनके पास अन्य मुद्दे भी है, तीन सौ सत्तर के मुद्दे को भी यहाँ भुनाने की लगातार कोशिश हो रही है। ऐसे में अब उनके जो बड़ी पार्टी के नेता हैं, बड़े बड़े नेता हैं, वो भी uttar pradesh आने जाने भ्रमण होने लगी हैं, ठीक है, सभाएं भी हो गई हैं, रैलियां भी शुरू हो गई हैं बड़े नेताओं की जो दिल्ली से आ रहे हैं। ऐसे में यहाँ पर सिर्फ जो मोर्चा संभाला हुआ है प्रियंका गांधी जी ने संभाला हुआ है। इसके अलावा वो सिर्फ भावनात्मक कार्ड पर खेल रही हैं। लखीमपुर खीरी में कोई घटना हुई वहां पहुंचती है, हाथरस में कोई घटना हुई वहां पहुंचती है। ऐसे से आपको लगता है कि इन चीजों से चुनाव को पार लगाया जा सकता है?
क्या हम किसी भी घटना में सियासी कार्ड खेलें, भावनात्मक कार्ड ना खेलें? भाव, भावनाएं नहीं होनी चाहिए, हमदर्दी नहीं होनी चाहिए। अपराध है हमदर्दी करना किसी से।
राजनीति तो रणनीति का खेल है, तो मैं उस पर पूछ रहा हूँ।
हमारे लिए सियासत बाद में है, सेवा पहले है। प्रियंका गांधी जी का संकल्प सब जगह, सब जगह हमने मुफ्त दवाइयाँ बांटी, सब चीज़ें की।
कहाँ? uttar pradesh में
दूसरी बात, अब हमारे साथी अभी किस मुद्दे पर विकास की बात कर रहे थे, आप मुझे बताओ कि युवाओं का दो करोड़ रोजगार कहाँ है? हम पेट काट के अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं। दो साल हमने बच्चों को इस घर बैठ के फीस दी है, किस दिन के लिए? कि हमारे बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे पकौड़े तलेंगे। हमारे बच्चे कलेक्टर इंजीनियर बनाने के पढ़ा रहे हैं ना। अब जहाँ जिस देश की जिनकी विचारधारा ये हो कि हमारे बच्चे पढ़े लिखे और पकौड़े तलें, इससे ज़्यादा क्या सोच सकते हैं वो? भाई रोजगार की बात कहाँ है और महिला सुरक्षा की क्या बात हो रही है? आप बताओ, रात में बारह बारह बजे अंधेरे में दलित बहनों महिलाओं की जो डेड बॉडियाँ जला दी जा रही हैं, इससे बड़ा जंगल राज क्या हो सकता है? चिन्मयानंद और कुलदीप सेंगर जिस पार्टी के आदर्श रहे हों, ऐसे लोग कैसे न्याय व्यवस्था करूँ?
बीजेपी आला कमान का तो कहना है कि महिलाएं इतनी सुरक्षित हैं कि अगर दस किलो सोना लेकर भी जाएं तो भी वो सुरक्षित रहेंगी।
खुद खुद एक बार धोती लहंगा लहंगा चोली वोली ओढ़ आड़ के खुद निकल जाए बारह बजे बाइक पर, खुद ही समझ में आ जाएगा। गए ना।
चलिए ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि खुद ओढ़ के निकल जाएगा, समझ जाएगा। लेकिन इससे पहले एक और है, समाजवादी पार्टी का कहना है कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे बीजेपी के बड़े नेता, बड़े मंत्री, पार्टी आला कमान जो है यहाँ पर रैलियां शुरू कर दी हैं। वो दरअसल क्यों कर रहे हैं? वो समाजवादी पार्टी से डर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि चुनाव नजदीक है और डर का माहौल आपके अंदर है, इसलिए बड़े बड़े लोग यहाँ पर लगातार आनन फानन में लगातार सभाएं और रैलियां चल रही हैं।
देखिए, समाजवादी पार्टी, शिवसेना, कांग्रेस, आप, ये कोई लड़ाई में ही नहीं है, ये बौखलाए हुए हैं, इनका कोई सिद्धांत नहीं है। जिन्ना को आदर्श जिन्ना को आदर्श मानने वाले लोग अब uttar pradesh की सरकार में नहीं आ सकते।
आपकी उंगली सबसे पहले उठ गई, रुकिए थोड़ा सा।
यह देश, यह प्रदेश की जनता जिन्ना को आदर्श नहीं मान सकती। यहाँ के जो युवा खड़े हैं या जो भी लोग बैठे हैं, जिन्ना आदर्श नहीं हो सकते और जिन्ना को आदर्श मान करके चुनाव लड़ेंगे, इनको जनता अभी बता देगी। तीन महीने चुनाव में बाकी है, फरवरी में चुनाव होने वाला है, इनको दूध का दूध पानी का पानी।
ठीक है, कांग्रेस के साथी उधर से कह रहे हैं आप गोडसेवादी हैं।
आरोप हम पे है, हम काउंटर
कांग्रेस, देखिए कांग्रेस तो कभी बात ही न करे। कांग्रेस के जो नेता हैं जवाहरलाल नेहरू,
नहीं, वो कह रहे हैं कि आप गोडसेवादी, तो आप गोडसे मुर्दाबाद कह दीजिए, बात खत्म करिए।
कांग्रेस के नेता कभी राष्ट्रवादी, देखिए कांग्रेस में आज ये जिनके हाथ में कांग्रेस है, कांग्रेस देखिए इनका दुर्भाग्य है, कांग्रेस की जो सत्ता है, जो बागडोर है, उसके हाथ में है, जो स्वयं अभी जिनकी बात बता रहे थे, जो एक बार में काम करती थी। अरे सोनिया गांधी,
चलिए चलिए ठीक है, उधर नहीं, उधर नहीं जाएंगे, उधर नहीं जाएंगे, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आप पर आरोप लगाए, आप जवाब दीजिएगा।
जिन्ना की मजार पर मत्था टेकने वाले अडवाणी के भाजपाई लोग, जिन्ना की मजार पर फूल चढ़ाने वाले, जिन्ना की सोच की सरकार वाले लोग, जिन्ना का, जिन्ना के जिन्ना के लोग,
नहीं ठीक है, आप ये बताइए, आप गांधी, नेहरू और जिन्ना को एक ही फ्रेम में नाकते हैं?
ये जिन्ना के लोग हैं।
रुके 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 रुके,
अरे अडवाणी जी ने जिन्ना की तारीफ की है, अडवाणी जी ने अपनी किताब में जिन्ना की तारीफ की है, उन्होंने फूल चढ़ाए, उन्होंने मजार पर मत्था टेका, और ये आज मैंने कोई फूल नहीं चढ़ाए।
इसीलिए आपने भी किया है, इसलिए आप, इसलिए आपने भी किया है, इसलिए आपने भी किया है, इसलिए आपने भी किया है, इसलिए आपने भी किया है।
समाजवादी पार्टी डॉक्टर लोहिया, अंबेडकर के विचारों,
नहीं, इतना समझा दीजिए, इतना समझा दीजिए, गांधी, नेहरू और जिन्ना को एक ही आंख आंकते हैं?
समाजवादी पार्टी भगत सिंह शहीद चंद्रशेखर आजाद के विचार की पार्टी है, लोहिया की पार्टी है।
ठीक है, जिन्ना को भी मानते हैं, जिन्ना को भी मानते हैं,
हम किसी ऐसी शख्सियत को नहीं मानते जिसने देश तोड़ा हो।
ठीक है। तो अखिलेश यादव जी ने, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो अखिलेश यादव जी ने गलत बयान दिया, अखिलेश यादव जी ने गलत बयान दिया,
यह भारतीय जनता पार्टी के लोग उनके साथ खड़े हैं और समाजवादी पार्टी, सुनिए, अखिलेश जी ने सिर्फ उनके पढ़ने का साथ में जिक्र किया था, लेकिन ये भाजपाई लोग चार शब्द उसमें और जोड़ के बता रहे हैं।
उनके जिक्र की जरूरत क्या थी,
वो और साथ में पढ़े थे, आजादी के पहले की बात उन्होंने की थी, आजादी के बाद की बात नहीं की थी। वाल्मीकि जी भी, वाल्मीकि जी पहले भगवान नहीं थे ना, बाद में हुए।
जिक्र की जरूरत क्या थी? क्या क्या कह रहे हैं आप?
मुस्लिम तुष्टीकरण एकमात्र वजह है, ठीक है।
किसकी?
जिन्ना का नाम लेके उनको मुसलमान का वोट लेना है, ठीक है। गोडसे का नाम लेके उनको हिंदू।
अभी थोड़ी देर पहले तो आप कह रहे थे कि हम सारे विपक्ष एक साथ हैं।
हाँ, तो विकास के मुद्दे पे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की सरकार चल रही है, ओनली ऑन विकास। और लॉ एंड ऑर्डर की बात रही,
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, कितना दिलचस्प है ये, कितना दिलचस्प है ये, एक सेकंड एक सेकंड, कितना दिलचस्प, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, कितना दिलचस्प है ये कि अभी हमारे शिवसेना के नेताजी ने कहा कि कानून की बात होनी चाहिए, सुरक्षा की, लॉ एंड ऑर्डर की बात, और थोड़ी देर पहले ही आपने कहा था कि आरडीएक्स हम ही ने फेंका था।
हाँ तो आरडीएक्स लगाया था हमने, बिल्कुल लगाया था। देखिए, दबाने के लिए करना पड़ेगा। ये लोग
कैसे सुरक्षा की, लॉ एंड ऑर्डर की और आरडीएक्स की एक ही साथ बात कर जाते हैं आप?
महाराष्ट्र पुलिस का जो मॉडल है 1989 में महाराष्ट्र पुलिस का मॉडल हमने uttar pradesh में लागू करने की बात यहाँ पे हुई, ठीक है। लेकिन आप ये भी समझ लीजिए, दाऊद इब्राहिम रोज बम दगवाता था, जब शिवसेना ने कमान संभाली महाराष्ट्र में शांति आ गई। दाऊद इब्राहिम भी भागेगा, आतंकवादी भी भागेगा, अंडरवर्ल्ड भी भागेगा। ये कांग्रेस, सपा, भाजपा, ये जनता की लाशों पर
महाराष्ट्र की बात मत करिए, महाराष्ट्र में तो आपके गृह मंत्री भागे हुए हैं, ठीक है छोड़िए, आपके तो गृह मंत्री भागे हुए।
बेरोजगारी का आलम देखिए, 45 साल में देश
क्या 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 गृह मंत्री को क्या?
ईडी की जांच चल रही है ना उनके ऊपर।
ठीक है ठीक है चलिए, ठीक है
देखिए, ए, ए, सु, सु, सुनो भाई, नहीं, नहीं, चुप कराओ।
चलिए, ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
अरे इन्हें चुप कराओ। देखिए, ए, ए सुनिए, मुद्दा मुद्दा क्या है जनता का? महंगाई। मुद्दा क्या है? बेरोजगारी। आज भारत 45 साल में सबसे बड़ा बेरोजगार देश की श्रेणी में है। खुशहाल देशों की श्रेणी में भारत 2014 में 30 नंबर पे था, अब 40 पे पहुंच गया खिसक के।
कोई बातचीत करना चाहता है इधर पे, कोई भी बात करना चाहता हूँ, ठीक है बताइए।
मैं कांग्रेस से पूछना चाहता हूं कि जी जो इनके डॉक्टर सलमान खुर्शीद ने जो स्टेटमेंट अपनी किताब में दिया है कि हिंदुत्व तो हिंदुइज्म तुलना नहीं नहीं अलग अलग नहीं, वो तो जस्टिस जे एस वर्मा ने उसको हिंदुत्व जीवन शैली है, इन्होंने कहा है कि हिंदुत्व और हिंदू जो बोको हरम और I S I S से तुलना अपनी किताब में की है।
नहीं हाँ अलग अलग है, ठीक है। इन्होंने कहा है, ये उस, उस सवाल उस सवाल पर जवाब दीजिए कि सलमान खुर्शीद साहब ने अपनी किताब में लिखा है कि हिंदुइज्म और हिंदुत्व अलग अलग है और जो हिंदुत्व है वो उसकी तुलना उन्होंने आईएसआईएस और बोको हराम जैसे आतंकी संगठनों के साथ की है।
सुन लो, सुन लो, उन्होंने क्या लिखा क्या पढ़ा, उनके बयान के वो स्वयं जिम्मेदार, समझ रहे? मैं उनके स्तर का व्यक्ति नहीं हूं, मैं जवाब दूं, लेकिन सुन लो, सुन लो,
नहीं, पार्टी से जुड़े हुए तो आपको जवाब तो देना पड़ेगा, फिर लोग ये कहेंगे ना कि कांग्रेस पार्टी की भी यही सोच है।
सुन लो। आप बात करिए हम पर कि 900 मक्का 900 में धान और लाठी मार के युवाओं का चालान हुआ, आटा भी महंगा, डाटा भी महंगा, और लोगों की रोटी भी महंगी, खाने का तेल भी महंगा, भराने का भी तेल भी महंगा। हिंदुत्व का झंडा लेकर चलने से ना युवाओं को रोजगार मिल जाएगा, ना महिलाओं को सुरक्षा मिल जाएगी।
नहीं नहीं, हिंदू हिंदू कह रहे हैं कि ये उनका अपमान है, इसलिए पूछ रहा हूँ।
एक व्यक्तिगत उनका ऊपर नहीं, व्यक्तिगत उनका हमसे ज़्यादा पूजा करते हैं, हमसे ज़्यादा, हम लोगों से ज़्यादा हिंदू है।
ठीक है, आप बोलते हैं कि हिंदुत्व जो है वो आईएसआईएस और बोको हराम के,
गलत गलत ऐसी कोई मैं मैं ऐसे किसी बयान को लेकर मुझे
ठीक है, ये इस टिप्पणी को व्यक्तिगत बताते हुए खंडन कर रहे हैं इसका, ठीक है, हाँ
स्टेटमेंट दिया राशिद अलवी ने अपना स्टेटमेंट दिया कि जय श्री राम बोलने वाले निशाचर होते हैं। क्या कांग्रेस पार्टी हिंदुओं से माफी मांगेगी कि नहीं मांगेगी?
ठीक है ठीक है, चलिए इस पर बाद में जवाब ले लेंगे। और कोई कुछ कहना चाहता हूँ? हाँ जी बताइए।
भारतीय जनता पार्टी के अभी यहाँ पे डिबेट में जो उनका पक्ष रखने आए हैं, उन्होंने कहा कि हमारे लिए महंगाई मुद्दा नहीं। तेल की जब आपने तेल पे उन पे प्रश्न किया तो उन, उन्होंने कहा ये मुद्दा नहीं। तो गरीब इनके लिए कभी मुद्दा न था, न होगा। भारतीय जनता पार्टी ने किसानों की आय दोगुनी करने का वादा किया था, ना ही आय किसानों की दोगुनी हुई। वहीं लखीमपुर में अगर देखें तो इनकी सरकार गाड़ियां चढ़वा रही, किसानों पे गालियां चढ़वा रही और आठ आठ किसानों की हत्याएं हो गई। ये हत्यारी सरकार।
ठीक है, हत्यारी सरकार है। आप पर आरोप लगा रहे हैं कि आप जो है जब महंगाई पर बात करते हैं तो आप कहते हैं मुद्दा नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने लखीमपुर घटना का भी जिक्र कर दिया और ये घटना इसलिए एक और बार मैं जिक्र करूंगा क्योंकि अखिलेश यादव जी ने एक ट्वीट करते हुए लिखा है कि जो जीप, जो लखीमपुर खीरी में जिस जीप से हत्या की गई है उसी जीप पर आपकी हार का दिवाला निकाला जाएगा।
देखिए, इनसे पूछिए, जो ये आठ हत्या बता रहे हैं उसमें तीन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के।
हत्याएं तो हुई हैं।
मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि जो हत्याएं हुई हैं उनमें तीन कांग्रेस के तीन तीन भाजपा के, तीन, एक मिनट, एक, अरे बात सुनिए आप, आप, आप अगर एक है मेरी बात सुनिए, आप, आप अगर किसी के एजेंट बन के आए तो बात अलग, मेरी बात,
नहीं नहीं नहीं, एजेंट मत बताइए। चलिए ठीक है, जवाब दीजिए, आप जवाब दीजिए, आप जवाब दीजिए, आप जवाब दीजिए।
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आप ये सुनिए, वो पत्रकार किस दल का व्यक्ति था? तीन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनेंगे, हत्या, एक मिनट,
नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए, सुनिए सुनिए, एक एक चीज को समझिए, एक चीज, एक, ठीक है ठीक है, एक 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 रुकिए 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 रुकिए, एक एक चीज को समझिए, एक चीज को, एक चीज को समझिए, एक चीज को समझिए। अगर सवाल कर रहे हैं, रुकिए, अगर सवाल कर रहे हैं, अगर सवाल कर रहे हैं तो जवाब भी लीजिए, जवाब को सुनिए, जवाब को सुनिए, एक एक करके जवाब सुन लीजिए, फिर सवाल करिएगा, ठीक है। हाँ,
हम जवाब देंगे आपको। आ, उसमें तीन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी थे जिनकी हत्या हुई। देखिए, किसान कोई, कोई किसान उसमें से कोई किसान नहीं मरा है, कोई किसान नहीं मरा है।
नहीं, वो किसानों की बात कर रहे हैं, हत्याओं की, वो संयुक्त रूप से,
उसमें आप देखें फोटो वायरल हुआ है। एक समय, एक सुनिए, जे एक व्यक्ति समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता था उसमें, मैंने नहीं मारा, मैंने नहीं मारा।
इसलिए मार दिया आपने, इसलिए मार दिया आपने, इसलिए मार दिया,
हमारे नेता, हमारे कार्यकर्ता जा रहे थे, आपने हमला किया। आप जब हमला करेंगे, आप किसी पर हमला
इसलिए आप मारेंगे, इसलिए आप गाड़ी चढ़ाएंगे, इसलिए आप मार देंगे। हाँ जी बताइए।
देखो, पहले तो इनका पेट्रोल वाला जवाब दे दे। जब चौदह में किसी की सरकार थी तो क्रूड ऑयल इंटरनेशनल लेवल पर 130 डॉलर पर बैरल था और अब अब बासठ डॉलर पर बैरल है। तब सत्तर रुपए में बेचा गया, अब तुम 120 में बेच रहे हो, सौ में डीजल बेच रहे हो। जनता को मूर्ख समझ रखा है क्या? और किसानों की छाती पर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं ने गाड़ी चढ़वाई। उनकी जो राइफल है मंत्री के बेटे की, उसमें रिपोर्ट में आया है कि उन्हीं की राइफल से गोली चली थी। और जनता में चाहे भाजपा का कार्यकर्ता मरे और चाहे किसान मरे, हर व्यक्ति की जान की कीमत होती है। आप इस बात को स्वीकार करिए कि आपने किसानों की हत्या करवाई और कोई किसान वहां गड़बड़ नहीं कर रहा था। किसान जा रहे थे, इनकी गाड़ियां आ रही थी और चढ़ते हुए वीडियो आए हैं। कोई एक वीडियो दिखाओ जिसमें किसान पत्थर फेंक रहा हो, लाठी चला रहा हो। किसान विरोधी इनकी मानसिकता। अमित शाह के मंच पर, अमित शाह के मंच पर वो दंगाई टेनी मिश्रा मंत्री बैठा रहा और अमित शाह दूरबीन से अपराधी ढूंढ रहे थे। शर्म नहीं आती अमित शाह जी को?
ठीक है, आपको ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये इतनी बड़ी, इतनी, ठीक है, ये इतनी बड़ी घट, ठीक है, इतनी बड़ी घटना हो गई, आप मुख्य विपक्षी दल थे, इसके बावजूद प्रियंका गांधी जी पहले पहुंच गई और लगातार जद्दोजहद करती रही, आप कहां रह गए थे?
दूरबीन से अपराधी ढूंढ रहे हो और पास में अपराधी बैठा। समाजवादी पार्टी ने इस प्रदेश की जनता के लिए जितने आंदोलन किए, जितनी बार जेल गए, किसी पॉलिटिकल पार्टी ने आवाज नहीं उठाई। हाँ, वो अलग बात है, वो अलग बात है।
नहीं, इसी घटना की जिक्र कर लेते।
न्यूज चैनल भारतीय जनता पार्टी को ही दिखाते, हमें नहीं दिखाते।
नहीं, नहीं, प्रियंका गांधी की बात कर रहा था, वो पहुंच गई, लगातार जद्दोजहद करती रही, आप विपक्षी पार्टी थे, आपने क्यों नहीं
न दिखाए। सोशल मीडिया उठाइए, सोशल मीडिया बिल्कुल बिल्कुल आवाज बुलंद की माननीय अखिलेश यादव ना ना बिल्कुल नहीं, सदन में आवाज उठी, सदन के अलावा सड़क पर आवाज उठी, लोग जेल गए, लाठियां चली, कौन कहता नहीं आवाज उठाई।
घर से बैठकर?
हमेशा समाजवादी पार्टी ने आवाज
आपको नहीं लगता कि इस घटना के बाद से प्रियंका गांधी जी ने ज्यादा लोगों से कनेक्ट बैठा लिया, क्योंकि वो पहुंची, जद्दोजहद करती रही, बंद रही, इसके बाद सबसे ज्यादा पहले मिलने पहुंची।
है। अब जिनको पाँच छह परसेंट, अरे भाई जिनको पाँच छह परसेंट वोट नहीं मिल रहा है, हाथरस आती हैं, राजस्थान भी चली जाए, वहां पर भी लड़की का मर्डर हुआ था।
2017 में मिल रहा था, 2017 में मिल रहा था,
अब पाँच छह परसेंट वोट पर क्यों फालतू में हम नाम लें।
2017 में मिल रहा था, 2017 में मिल रहा था,
अब पाँच छह परसेंट वोट, लड़ाई लड़ाई में कोई बचा ही नहीं है। अभी आप सर्वे नहीं देखा आपने? समाजवादी पार्टी 48 सीटों से बढ़ते बढ़ते 160 पर आ गई।
ठीक है, 2017 में सर्वे नहीं देखते थे आप।
सुनिए सुनिए आप, अब भाजपा 325 से घटते घटते 213 तक आ गई। अब 160 जो दिखा रहे हैं वो 260 है, और जो एक 213 दिखा रहे हैं वो 113 है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार जाने वाली है और अखिलेश यादव जी की प्रचंड बहुमत सरकार आने वाली है।
ठीक है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार जाने वाली है और इसके साथ ही साथ आप कह रहे हैं कि सपा की सरकार जो आने वाली है। ठीक है, क्या कुछ कहना चाहते हैं,
जिन्ना की औलादें बीजेपी में हैं, जिनसे बीजेपी के लोग शादी रचाते हैं। ज़्यादातर मुस्लिम के लोग बीजेपी में ही शादी कर रहे हैं। ये क्या इनसे बीजेपी लोगों से पूछो, ये कौन सा इनका धर्म है?
क्या हुआ इससे? हिंदू मुस्लिम है तो सब इसी देश के, सब मनुष्य है, इसमें क्या सवाल है? हाँ
ये प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में uttar pradesh के अंदर आप स्वयं देख रहे हैं कि हर मुद्दे पर कांग्रेस लड़ रही है। हमारे साथी,
नहीं, सपा वाले कह रहे हैं कि आप 4-5% की पार्टी हैं।
हमें, हमने बताया, हमें उन लोगों के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है जो मंदिर में शराब बांटने वालों को विधानसभा उपाध्यक्ष बनाने में प्रमोट करें, समझ रहे? एक बात। दूसरा, किसानों के हक में कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से लड़ रही है। हमने तब भी कर्जा माफ किया था, आज भी संपूर्ण कर्जा माफी की हम बात कर रहे हैं। हम किसानों की तकलीफ दूर करने की बात कर रहे हैं। यूरिया चोरों और चंदा चोरों और दारू बांटने वालों से हमारा कोई उनके
आप हर बार हर 5 साल के बाद आप इसी तरीके की बातें करते हैं, लेकिन दशकों से आपकी सरकार कहीं नजर भी क्यों नहीं आती? यहाँ uttar pradesh में क्यों नहीं आप मजबूती ला पाते?
अब मजबूती आ रही, मजबूती आ रही है, लोग जुड़ रहे हैं। हम इस चीज़ को स्वीकार करने,
अब मजबूती आ रही है और आप लोग जुड़ रहे हैं, 2 महीने बाद चुनाव है मान्यवर,
इस बात को स्वीकार करने में कोई नहीं है कि अभी तीन दशकों में संगठन कांग्रेस का कमजोर हुआ, सत्ता नहीं रही, लेकिन अब कार्यकर्ता दीदी के नेतृत्व में लगातार सड़कों पर दिख रहा है। माननीय अजय लल्लू जी, हम सारे लोग सड़कों पर दिखते हैं, आपके चैनलों पर भी दिखते हैं, यह इस बात का प्रमाण है।
देर नहीं हो गई, मैं ये बार बार पूछता हूँ।
नहीं, देर नहीं है, देर नहीं है, बिल्कुल सही मौके पर आए हैं, सही मौके पर आए हैं। और सबसे, क्योंकि हमारे साथी ने कह दिया ना कि छः परसेंट, अभी आपने कहा नहीं हम बड़े दलों से गठबंधन नहीं करेंगे, अभी आपने मान लिया कि हम बड़ा दल हैं, फिर कह रहे हो छः परसेंट।
ये भी आपने बड़ा अच्छी तिगड़ी बढ़ाई है। हाँ जी, आप क्या कह रहे थे?
डीजल पेट्रोल की जो बात आती है तो हमारे मित्रों को ये जान लेना चाहिए कि मनमोहन सिंह जी जब प्रधानमंत्री थे तो बांड जारी किए गए थे, डीजल का रेट न बढ़े, कंपनियों को बांड जारी कर दिए गए थे और ये बात पार्लियामेंट में भी कभी नहीं उठाई गई। यहाँ पर ये बात बाहर आती है तो जो बांड
आप बॉन्ड की बात कर रहे हैं और बॉन्ड के चलते वो कहते हैं कि बॉन्ड आज भी हम भर रहे हैं। हाँ
जो जो सुनिए, सुन लीजिए बाबूजी, एक मिनट, बाबूजी बाबूजी एक मिनट, एक मिनट। जो लोग जो लोग सदन के अंदर सदन के अंदर प्रचंड बहुमत का फायदा उठाकर काले कानून किसानों के पास करा सकते हैं, वो मनमोहन सरकार के फैसले को नहीं पलट पाए।
नहीं, वो बॉन्ड ये कह रहे हैं कि बॉन्ड आपने लिया, आपने उधारी ली दरअसल, और वो उधारी अब आप भर रहे हैं बीजेपी वाले।
हम कह रहे बुलेट ट्रेन आ गई, आपने भी तो चाइना सुधारी ली है।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है।
डेढ़ लाख करोड़ रुपए का जो बॉन्ड का पैसा भरना था, ठीक है, 21 लाख करोड़ रुपए ये कमा चुके हैं, पेट्रोल कंपनियां कमा चुकी हैं, माइनस कर लीजिए साढ़े उन्नीस लाख हमें पब्लिक को वापस देंगे ये। वन, ये कहते हैं एक राष्ट्र।
आप सरकार के आदमी, आपको सारे आंकड़े पता रहते हैं।
हाँ बिल्कुल, एक राष्ट्र, नहीं नहीं मैं विपक्ष का हूं ना, जाग जागने वाला आदमी।
आप सरकार के आदमी।
एक राष्ट्र एक विधान एक निशान, one GST one tax, VAT हटाइए ना, जीएसटी में क्यों नहीं पेट्रोल को लेके आते आप? लेके आइए पेट्रोल को, आप कस्टम हटाइए, आप सब हटाइए, आप जीएसटी के साथ में ऑल टोटल टैक्सेशन हटाइए, ओनली ऑन जीएसटी, अन्यथा कोई टैक्स नहीं देंगे।
पूछे महाराष्ट्र में वैट हट गया है, पूछे महाराष्ट्र में वैट हट गया, पूछे पूछे महाराष्ट्र में वैट हट गया है, आपसे दिल्ली में पूछिए कि वैट हट गया है।
ठीक है, चलिए ठीक है। नहीं वो नहीं पूछेंगे, वो एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सवाल जवाब पूछ रहे हैं, वैट हटाया आपने महाराष्ट्र?
जी। देखिए, महाराष्ट्र में तैयारी चल रही इस चीज की है, हम लोग इसको करने वाले हैं। और रही बात, आपको एक चीज बता दें, कम्युनिस्ट पार्टी कांग्रेस पार्टी की धज्जियां उड़ चुकी हैं, बीजेपी के भी वही हाल होने वाला है। राष्ट्रीय दल बनाम छत्रप दल होने जा रहा है। ये राष्ट्रीय दल जो है अपने आप को
यहाँ पर आपने सपा का नाम लिया, मतलब सपा को आप बड़ा मानते हैं, बेहतर मानते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल राज्यों में टीएमसी बंगाल में, uttar pradesh में समाजवादी पार्टी, महाराष्ट्र में शिवसेना, ये और शिरोमणि अकाली दल पंजाब में, ये सब आगे बढ़ेंगे।
uttar pradesh में?
uttar pradesh में समाजवादी पार्टी बढ़ेगी आगे।
अच्छा ठीक है, तो आपको तो बिन बैठाए बिन बुलाए एक बहुत बढ़िया समर्थक सपोर्टर सब मिला हुआ है।
हाँ तो अच्छी बात है, लगातार जन समर्थन भी मिल रहा है, चार कैटेगरी के भक्त,
लेकिन उन्होंने एक और बात कही थी, उन्होंने कहा था कि बाबरी को हमने गिराया।
ये जनता का समर्थन भी मिल रहा है। और भक्तों की चार कैटेगरी जो थी ए बी सी डी, उसमें बी सी डी तो समाजवादी हो गए हैं, एक कैटेगरी का भक्त।
ठीक है, आप ये कह रहे हैं, आप जो कल तक भक्तों की कैटेगरी थे एबीसीडी, वो अब समाजवादी हो गए।
हम राम हैं, हम राम भक्त हैं।
भक्तों की कैटेगरी थे, अब समाजवादी हो गए। वो कह रहे हैं समाजवादी हो गए, वो कह रहे हैं समाजवादी हो गए।
कौन? तो क्यों भगत सिंह को मानने वाला समाजवादी है, भगत सिंह को मानते हैं।
आप राम भक्ता की समाजवादी हैं,
कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी को न, क्यों समाजवाद भगत सिंह का है, चंद्रशेखर आजाद।
आप राम भक्ता की समाजवादी हैं, आप राम भक्ता की समाजवादी हैं,
हम राम भक्त भी हैं और भगत सिंह के भी भक्त हैं।
आप राम भक्ता की समाजवादी हैं, आप समाजवादी हैं, आप समाजवादी हैं, ठीक है, आप समाजवादी हैं, ठीक है,
क्यों समाजवाद विचारधारा है कि नहीं है? बिल्कुल है। मानता हूं अगर मैं भगत सिंह के प्रति, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ गया आपकी बात को मैं समझ गया, ठीक है।
राम भी समाजवादी थे।
अरे भैया राम को छोड़ दीजिए, राम भी समाजवादी थे, क्या बात कर दी, गजबे है, ठीक है, गजबे है, ठीक है, सब समाजवादी थे। आपकी बात सुने तो हर कोई
भगवान श्री राम के राज्य में कोई जाति वर्ग धर्म, हर व्यक्ति का सम्मान हुआ और हर व्यक्ति के लिए उन्होंने काम किया।
ये कहते हैं राम राज्य की स्थापना इन्होंने की है भैया।
रघुवंशम में कालिदास को पढ़ लीजिए, रघुवंशम में कालिदास को पढ़िए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है मेरे भाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सारे सारी क्रांति, सारी सारी क्रांति आज ही आएगी, रुकिए, ठीक है, ये ठीक है, वो कह रहे हैं कि राम दरअसल जो राम भगवान थे वो समाजवादी थे, आप राम राज्य की बात खामा खामे करते हैं फिर।
राम राज्य नहीं, रावण राज्य है, रावण राज्य है।
आप देखिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट मित्रों, यही भारतीय जनता पार्टी की सरकार की उपलब्धि है और सफलता है कि इनको राम समाजवादी दिखाई देने लगे हैं।
सुन लो, सुन लो, सुन भी लो।
ये वही हैं जो ये वही हैं जो राम के भक्तों पर गोली चलाते थे और आज ये कह रहे हैं कि राम समाजवादी हैं। यही योगी और मोदी की सरकार की सफलता है।
ठीक है, आपने कहा, ठीक है, आपने गोली चलवाई थी कि नहीं चलवाई थी?
मैं इनसे पूछना चाहता हूँ, अभी मैं इनसे पूछना चाहता हूँ,
नहीं नहीं, आप वो पूछिएगा, लेकिन उनके सवाल का जवाब दीजिए, आपने गोली चलवाई थी?
वही जवाब ही दे रहा हूँ।
हाँ,
अभी जो किसानों पर गोली चली वो राम भक्त थे कि नहीं, ये बता दें। क्या वो राम भक्त नहीं थे?
तो आप
क्या वो राम की पूजा नहीं करते थे?
तो आप में उनमें फर्क क्या है?
क्या वो हिंदू नहीं थे?
आप में उनमें फर्क क्या है? उन्होंने चलवाई, आपने भी चलवाई,
ये उस समय की बात, उसको माननीय नेताजी ने हमेशा कहा कि कानून व्यवस्था से जुड़ा हुआ मुद्दा था और डीएमएसपी का लिया गया फैसला था, ठीक है।
ठीक है, तो राम भक्तों पर गोलियां चलवाई,
और ना राम भक्तों क्या होता है, दंगा इन लोगों ने किया, ये भाजपा आरएसएस के लोग थे उसमें, और दंगाइयों पर तो कार्रवाई होगी। और इन्होंने जो अभी कार्रवाई की, किसानों पर गोली चलवाई, किसानों की छाती पर गाड़ी चढ़ा दी, वो राम भक्त थे कि नहीं हमें बताइए, उन्हें राम भक्त मानते हैं कि नहीं?
जो कार सेवा कर रहे थे उन्हें आप दंगाई बता रहे हैं,
ये राम ये कार सेवकों को देखिए,
ठीक है, जो कार सेवा कर रहे थे वो कह रहे हैं कि दंगाई थे।
राम भक्त मानते हैं कि नहीं किसानों को?
यही इनकी मानसिकता है। देखिए देखिए uttar pradesh में 2022 में चुनाव आने वाला है, ठीक है, पांच साल नहीं दिखाई दिए। समाजवादी पार्टी का वो रूप है जो राम के काल में मारीच का रूप था। जब उसका जब वह वक्त आता था, मारीच और रावण को ही ये ये केवल योग्यता थी कि वह समय समय पर अपना वेश बदल लेता था। तो एक तरफ ये कह रहे हैं कि राम समाजवादी थे और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि राम के जो हमारे कार सेवक थे, राम मंदिर आंदोलन जुड़े लोग इनको आतंकवादी दिखाई देते। ये मारीच हैं, ये रावण है।
ठीक है, ठीक है, एक बात आइए, एक बात आइए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक, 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 बिल्कुल, एक, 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 फिर उसके बाद आप ही की चलेगी, उसके बाद आप ही की चलेगी।
एक लाइन में
एक चीज पूछना चाहता हूं, क्योंकि राम मंदिर तक बात पहुंच चुकी है, बीजेपी का और तमाम अन्य लोगों का ये टिप्पणी आप पर निकलकर सामने आती है कि इनके राज्य में दीपोत्सव देखा जाता है, आपके राज्य में सैफई महोत्सव देखा जाता था,
खूब जलाए दीपक, चौदह साल, सुनिए हमने भी जलाए, चौदह साल सत्ता से बाहर क्यों चले गए?
आप नहीं जलाएंगे,
हम तो पांच साल सत्ता से बाहर हुए, सत्ता में आने वाले हैं, बहुमत में हमारी सरकार बनेगी। ये चौदह साल सरकार से बाहर रहे uttar pradesh में और दस साल दिल्ली की सरकार।
आप हर चीज की जलेबी बना देते हैं। ये बताइए, दिए दिए कह रहे हैं कि हम दीपोत्सव कराते हैं, आप सैफई महोत्सव कराते हैं, ये कह रहे हैं।
क्यों नहीं जलेबी? जलेबी क्या यानी आप ये नहीं महोत्सव करा रहे क्या?
ये नहीं करा रहे। न जाने कितने भारतीय जनता पार्टी में अभी कार्यक्रम हुए जिसमें डांस नृत्य करते हुए महिलाएं फो, फोटो वीडियो वायरल हुए, इन्होंने नहीं नृत्य कराया। संगीत कार्यक्रम को हम बुरा नहीं मानते, जिसमें कलाकार है उसको क्या बुरा है? उसकी निंदा तब करो जब स्वयं वो काम न करो।
लेकिन जनता का पैसा है ना, जनता का पैसा था ना।
अरे लीजिए, जनता का पैसा जनता के लिए खर्च हुआ, उसमें फुटबॉल प्रतियोगिता भी हुई, उसमें हॉकी प्रतियोगिता भी हुई, उसमें क्रिकेट प्रतियोगिता भी हुई, उसमें ऐसे काम हुए जिससे लोगों को प्रोत्साहन मिले गेम में बढ़ने का।
आलिया भट्ट आ रही है, सलमान खान आ रहे हैं, उन्हें कौन से प्रोत्साहन की जरूरत थी?
क्या दिक्कत है? क्यों आप कंगना रनौत को पद्मश्री दिए बैठे हो? उनकी फोटो देख लो जरा ट्विटर और फेसबुक पर, किस किस कलर की फोटो है, किस किस तरह की फोटो है, उनको आप पद्मश्री दिए बैठे हो, हैं?
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। आप आप बार बार आप इन बातों से दरअसल चिढ़ गए। आप इसको समझाने की कोशिश करिए कि आपके पास मुद्दे क्या हैं। यहाँ पर कोई मुद्दा अभी तक दरअसल निकलकर दिखता नहीं है साफ साफ कि क्या किस चीज पर आप काम करने वाले, मॉडल क्या है आपके पास,
हमारे पास uttar pradesh के अंदर महंगाई, बेरोजगारी और जो ध्वस्त कानून व्यवस्था, ये प्रमुख मुद्दे हैं। जो संविदा कर्मियों की संविदा कर्मियों की जो नीति है, उनकी राज्य संविदा नीति बने और आशा भैया आंगनबाड़ी बहुओं को जो बहनें हैं,
सॉल्यूशन का क्या ब्लूप्रिंट है, सॉल्यूशन का क्या ब्लूप्रिंट है?
सॉल्यूशन जब सरकार बनेगी अपने आप हो जाएगा। सॉल्यूशन हुआ नहीं क्या?
नहीं हो पाया फिर
बिल्कुल होगा, क्यों सरकार बनेगी सब होगा, होता रहा है, होता आया है। हम हमने ही तो बनाया देश जिसको भाजपा बेच रही है। सॉल्यूशन तो हमारे पूर्वजों ने किया सत्तर साल, जो हमने बनाया वही तो बेच रहे हैं। ये ये बना गए, समझ रहे हैं?
ऐसा आपने उनको मौका क्यों दिया कि वो बेचने लगे?
नहीं, वो तो जनादेश है, जनादेश समय के साथ आता जाता रहता है, उसके लिए ऐसी कोई बात नहीं। उनको मिला, उन्होंने देश बेचा, आईआईटी बेचा, रेलवे बेचा, हवाई अड्डे बेचे, सब तो बेच दिया। बुलेट ट्रेन आज तक आई नहीं, स्मार्ट सिटी आज तक बने नहीं, कहाँ है सब?
ठीक है, चलिए, तो बुलेट ट्रेन आई नहीं और जो भी आपने बातें करी थी वो हुई नहीं। ये कह रहे हैं कि हमारे जब हम तीन दशक पहले थे तब भी विकास कराते थे, आप नहीं करवा पाते। आपका इंट्रोडक्टरी फेज जैसा कि मैं बार बार कहता हूं कि चल रहा है, आप कहाँ अपने आप को आंक रहे हैं, कहाँ पर समझ रहे हैं अपने आप को, या फिर आने वाले समय में किसी के साथ आप गठबंधन की स्थिति में भी नजर आ सकते हैं?
गठबंधन का कोई हमारा वो नहीं है। जो लग रहे हैं बड़े बड़े उनको दिख रहा है कि हमारी सरकार बनने वाली है, सरकार बनने वाली है, बिल्कुल सरकार बनेगी, बिल्कुल।
आपकी सरकार बनने वाली है, मुख्यमंत्री कौन होगा,
हमने दखलंदाजी हर यूपी में दी है तो पूरी तरीके से हमारी सरकार बनेगी, ऐसा नहीं है। अब हम लोग जो है पहली बार चुनाव लड़ने आ, आ रहे हैं, अब इनको पता है।
किसकी सरकार बनने जा रही होगी, आदित्यनाथ की, अखिलेश यादव की, अरविंद केजरीवाल?
देखिए पूरी तरीके से हमारी आम आदमी पार्टी की मजबूती के साथ सीटें निकलेंगी और सरकार भी बनेगी हमारी।
अगर आप ही की सरकार बनेगी, आप ही की सीटें निकलेगी, तो ये भी दावा कर रहे हैं, ये भी दावा कर रहे हैं, इनको कितना कितना मिलने की उम्मीद है?
आने आने वाले समय में खुद पता चल जाएगा। अभी कमी समय है। जो लोग कह रहे हैं कि हमारी सरकार है, क्योंकि किसान जान चुका है, ये सब जान रहे हैं, ये सब सबको पता है। किसान कतई बिल्कुल टूट चुका है। इस समय जो पीड़ा हो रही है, महिलाओं की सुरक्षा की बात हो रही
ठीक है, चाचा ने बहुत बढ़िया बात कही, बाबा जी ने बहुत बढ़िया बात कही। इन्होंने कहा कि आप सब लोग जब अलग अलग लड़ रहे हैं तो अलग अलग लड़ने की स्थिति में ये दशा बनेगी कि आप सब एक ही दूसरे के वोट काट जाएंगे। दरअसल
है। नहीं नहीं नहीं।
ऐसा नहीं है, लग रहा है कि उनको वोट काट जाएंगे। अब किसान जान चुका है।
आप सब आपस में ही वोटों का बंदरबाट ना कर बैठे, ये है स्थिति।
आएगा बंदरबाट, जनता समाजवादी पार्टी के साथ है। जितने छोटे
नहीं, थोड़े बहुत वोट बसपा ले जा रही है, थोड़े आम आदमी भी काट लेगी, कांग्रेस काट लेगी।
अरे कहीं किसी को वोट वोट नहीं, अरे कहीं किसी को वोट वोट नहीं मिलने वाला है।
हाँ
जनता समझदार है। जो सौ रुपए में डीजल खरीद रहा है, एक सौ बीस में पेट्रोल और हजार रुपए में सिलेंडर, वो हर आदमी समाजवादी पार्टी को वोट देना चाहता है।
ठीक है, हर आदमी समाजवादी पार्टी को वोट देना चाहता है। आप कुछ कहना चाह रहे हैं? ठीक है,
सरकारी फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है और ये सब दावे ख्याली और ये सब बातें किताबी हैं। ये सब लोग आपस में मिले हुए हैं। जनता की कोई बात सुनने के लिए इन लोगों के पास समय नहीं है। ये लोग कभी इस दल में, कभी उस दल में और दलदल में ये सभी लोग हैं।
ठीक है, बहुत खूबसूरत बात कही आपने। ठीक है, हाँ जी बताइए।
ऐसा है जो काम कांग्रेस को आज़ादी के दस साल के अंदर करना चाहिए था, पहली बार प्रचंड हमारी
आप कांग्रेस से काफी नाराज नजर आते हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं। कांग्रेस में एक हकीकत है, जो हकीकत है, जो दस साल में आज़ादी के बाद करना चाहिए था कांग्रेस को,
एक, एक नेहरू ने पूरे भाजपा सरकार की नींद उड़ा रखी है सात साल से, समझ रहे हैं?
वो कांग्रेस से नहीं क्या? ठीक है, ठीक है,
हाँ, दस साल में, दस साल में इन्होंने किसानों की हत्याएं कराई, दस साल में इन्होंने किसानों मजदूरों को सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया, दस साल में आवारा पशुओं का संकट बढ़ा, लोग फसल नहीं बचा पा रहे, दस साल में, दस साल में नौ सौ मक्का नौ सौ धान लाठी मार के चालान हो रहा है, दस साल में युवा बेरोजगार है, दस साल में हिंदुस्तान के अंदर जो है अपराध और कानून व्यवस्था ध्वस्त है, दस साल में राम मंदिर के नाम पर चंदा चोरी के अलावा क्या हुआ है?
इसके बावजूद आप क्यों नहीं आ पाते सरकारों में, ये बताइए।
हम तो जनादेश की बात कर रहे हैं, हम जनता के बीच जा रहे हैं, हमें।
जनादेश अलग है, आप कह रहे हैं कि हमारे मुद्दे अलग हैं। आखिरी आखिरी कमेंट लेंगे जनता में से, अगर कोई कुछ बोलना चाहता हो तो बोल सकता है। ठीक है, बताइए
ऐसा है, हमारा ये कहना है हर किसी से, हमारा यही कहना है हर किसी के कि गरीब आदमी की तरफ ज़्यादा देखो, क्योंकि अमीर आदमी चाहे कितना भी महंगा आइटम है वो खरीद सकता है, गरीब मर जाएगा बेचारा।
थोड़ा तेजी के साथ। हाँ गरीब आदमी आम होता है, चूस लिया जाता है, हर कोई चूस लेता है। ठीक है, तो गरीब आदमी जो है वो दरअसल आम है, उसको हर पार्टी जो है चूस लेती है। जी, अब लास्ट लास्ट कमेंट चलेगा, लास्ट लास्ट कमेंट लेंगे, इससे पहले अगर कोई कुछ कहना चाहता हो। ठीक है, आप युवा है, नाम बताइएगा पहले।
अभय प्रताप सिंह।
जी अभय जी, क्या कह रहे हैं?
भैया मेरा बीजेपी लीडर्स के थ्रू योगी जी से सीधा क्वेश्चन है कि हम लोगों की जैसे एजुकेशन सिस्टम है,
अरे एक मिनट भैया, जनता कुछ पूछ रही है, उस पर भी जाने दीजिए। हाँ
अपना जो एजुकेशन सिस्टम है वो जैसा दिल्ली में है वैसा बिल्कुल भी नहीं है। तो बहुत अगर यहीं पे अगर अपना एजुकेशन आम आदमी पार्टी यहाँ पे आती है तो एजुकेशन सिस्टम में सुधार होगा। तो ये एजुकेशन सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन कि अपना वैसा कब होगा एजुकेशन सिस्टम?
ठीक है, बहुत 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 बढ़िया सवाल, इसके लिए तालियां हो जाए एक बार। ये आपसे सीधा सवाल है कि दिल्ली में जो एजुकेशन का मॉडल नजर आता है, जो एजुकेशन सिस्टम नजर आता है, जो शिक्षा में जो सुधार नजर आता है, वो यहाँ कब देखने को मिलेगा या कभी मिलेगा भी नहीं?
ये बहुत अच्छी बात इन्होंने कही, मैं इसका जवाब दूंगा कि दिल्ली की और uttar pradesh की आबादी में बहुत अंतर है, नंबर एक।
तो सुधार नहीं हो पाएगा।
एक, एक मिनट सुनिए तो, 24 करोड़ आबादी है, ऐसा नहीं 24 करोड़ आबादी uttar pradesh की है, आपको मैं बता दूं, मैं कई ऐसे गांव बता सकता हूं शिक्षा में क्या सुधार हुआ अगर आप वहां जाएं। कायाकल्प के तहत ऐसे मेरे ही एक विकासखंड कोथावा का मैं रहने वाला हूं और एक ऐसा गांव है जहां पर 80% बल्कि पंचानवे प्रतिशत आबादी वहां की पिछड़ा और एससी है। वहां के आप प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल को देखिए आप, वो बेसिक का है।
नहीं, नहीं, देखिए जलेबी नहीं, जलेबी नहीं, जलेबी नहीं, देखिए जलेबी नहीं। उसका सीधा सवाल ये था कि यहाँ पर शिक्षा में सुधार कब देखने को मिलेगा, सरकारी स्कूल जो है वो कब जाकर प्राइवेट स्कूल की तुलना में बराबरी पर खड़े हो पाएंगे, ये सवाल है।
हाँ सवाल है। मैंने मैंने कहा ना, मैंने हाँ मैं कह रहा हूँ, मैं बताऊंगा। मैंने कहा ना कि जहाँ एक uttar pradesh की जितनी आबादी है उतने में कई विश्व के देश हैं। आप ये भी
अरे ये गोलमोल मत करिए, सुधार कब देखने को मिलेगा, सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूल की तुलना में कब खड़े हो पाएंगे?
समाजवादी पार्टी की और बहुजन समाजवादी,
अरे समाजवादी पार्टी से क्या लेना देना है, आप ये बताइए कि कब एक साथ खड़े नजर आ पाएंगे।
अरे मैं बता रहा हूं ना, आप मेरी बात, मैं शिक्षा की बात कर रहा हूं, मैं शिक्षा की ही बात कर रहा हूं।
आप एक युवा का जवाब नहीं दे पा रहे, सीधा जवाब दीजिए।
अरे मैं युवा का जवाब दे रहा हूं, मैं युवा का जवाब दे रहा हूं। एक मिनट, मैं शिक्षा पर ही बोल रहा हूं, मैं मैं शिक्षा पर ही बोल रहा हूं, मैं केवल शिक्षा पर ही बात कर रहा हूं।
अरे बात तो करिए जनाब।
सुनिए ना, बहुजन समाजवादी और समाजवादी
हाँ करिए। बहुजन समाज पार्टी से क्या लेना देना है, इसके सवाल का जवाब दीजिए।
प्रश्न सुनिए ना कि मैंने परिवर्तन क्या किया है, मेरी बात तो सुनिए पूरी। मेरी सरकार ने परिवर्तन क्या किया है कि जब कोई जब भी कोई प्राइमरी में या जूनियर में भर्ती होती थी, मैं बता रहा हूं आपको, आप बहुत सारे लोगों के घर में परिवार में महिलाएं और पुरुष टीचर होंगे, तो उसकी पोस्टिंग में स्कूल प्राप्त करने के लिए, मन का स्कूल प्राप्त करने के लिए सत्तर से अस्सी हजार रुपए उसको देने पड़ते थे। यह बेसिक शिक्षा का हाल अन्य सरकारों में था। आप हमारी सरकार में चार बार भर्तियां हो चुकी हैं। जब बेसिक में जहां पर टीचर की भर्ती में पहले स्कूल की ज्वाइनिंग में आप पचास हजार, साठ हजार, सत्तर हजार, अस्सी हजार ले रहे हो, वहां पर कैसे आपका स्ट्रक्चर खड़ा होगा, कैसे स्कूल खड़ा होगा? लेकिन हमारी सरकार में एक भी भर्ती पर अगर सर्विस बुक के नाम पर भी किसी ने पांच सौ रुपया लिया हो, आप बता दीजिए आप।
ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, चलिए, ठीक है।
हम ये कह रहे हैं, भाजपा से पूछना चाहते हैं, ठीक है, दो साल पहले हम लोगों ने हैशटैग किया, ठीक है, हैशटैग करने के बाद में जो एसएससी का पेपर तब जाके करवाया गया, ठीक है, हैशटैग पे जो पूरे वर्ल्ड में सातवां नंबर आया था हैशटैग के, तो उसके बाद में भाजपा ने पेपर करवाए थे।
चलिए, परीक्षाओं को लेकर और भर्ती को लेकर एक बहुत ही एक मेरा पर्सनल व्यू है कि परीक्षा और भर्ती को एक रिकमेंडेशन भी आपके लिए, इसको एक समय के दायरे में बांध देना जरूरी है कि परीक्षा हुई और भर्ती हुई, इस प्रक्रिया को 16, 17, 18 महीने के अंदर पाबंद किया जाए। परीक्षा हो जाती है, भर्ती के लिए लोग हैशटैग चलाते रहते हैं, युवा हैशटैग चलाते रहते हैं। लास्ट लास्ट कमेंट आप सभी से लूंगा, ये बताने की कोशिश करिएगा कि आप अगर जनता के सामने क्या बात रख सकते हैं कि आपको जनता पसंद करे कि आप सत्ता में वापसी करें।
uttar pradesh के अंदर कांग्रेस पार्टी प्रियंका गांधी जी के कुशल नेतृत्व में महंगाई, बेरोजगारी, ध्वस्त कानून व्यवस्था के मुद्दे पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
भारतीय जनता पार्टी या जो अन्य समकक्ष दल रहे हैं सत्ता में, उनने उनकी जो कमियां रही हैं, उनमें जो विकास में जो हम खामी रही है, उस खामी को पूरा करके हम uttar pradesh को विकास की दिशा में ले जाएंगे।
ठीक है, आप uttar pradesh को विकास की दिशा में ले जाएंगे। आप बताइए, आपके पास क्या कुछ है,
देखिए, जो अभी हम पहले तो एक युवा ने जो सवाल किया था दिल्ली के लेकर के, शिक्षा को लेकर के, उस पर हम ये कहना चाह रहे हैं कि जहाँ पे जो uttar pradesh में जितने भी विधायक और सांसद हो जा रहे हैं, शिक्षा पे क्यों नहीं सुधार हो रहा है? इसका कारण इस, इसका कारण यह है कि सब तो जितने भी विधायक हैं वो सब प्राइवेट स्कूल खोले रखे हैं।
आप क्या करेंगे? जल्दी से दस सेकंड में बता दीजिए।
अगर वो इसलिए प्राइवेट स्कूल अगर सरकारी शिक्षा पे ध्यान देते तो प्राइवेट स्कूलों में कोई दखला नहीं देगा। इस वजह से।
आप शिक्षा में सुधार करेंगे, मूल चूल आप ये बात कहना चाह रहे हैं। ठीक है, आप बताइएगा। आपके पास तो खैर बहुत सारी मुद्दे होंगे, बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन बीस सेकंड में समझाइएगा।
समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी, स्कूल इंग्लिश मीडियम के प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छे स्कूल करेंगे। और हमने किया भी था, अभिनव विद्यालय, जीजीआईसी इंटर कॉलेज, कृषि महाविद्यालय, जितना भी काम शिक्षा में अखिलेश सरकार का किया हुआ है, इन्होंने अपनी सरकार में कोई काम नहीं किया। हम 300 यूनिट बिजली भी फ्री देंगे, हम जो है पुरानी पेंशन भी बहाल करेंगे और महिलाओं को 1500 रुपया महीना देंगे। 1 करोड़ महिलाओं को चयनित करके हर महिला को 1500 रुपया देंगे, सिलेंडर आधे रेट में देंगे, सिलेंडर आधे रेट में देंगे और पेट्रोल डीजल पर से टैक्सेस कम करेंगे और सेंट्रल में जो भी सरकार बनेगी उस पर दबाव बनाकर उनके भी टैक्सेस कम कराएंगे, uttar pradesh की जनता को राहत देंगे।
ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया। ठीक है, आप बताइएगा आपके पास क्या कुछ है, आप जिससे कहना चाहते हो जनता से कि आप ही वापस आने वाले हैं।
देखिए, हमारी सरकार ने इतने भीषण महामारी के बाद भी 80 करोड़ लोग, हमारी जनता को 80 करोड़, ये रिकॉर्ड में है कि हम डेढ़ साल से लगातार उनको, उनके खाने के लिए उनकी चिंता कर रहे हैं, उनको राशन दे रहे हैं। हम किसानों को किसान सम्मान राशि दे, दे रहे हैं। सात लाख से अधिक जनपद हरदोई में किसानों को सम्मान राशि मिली है, जो ऐसे जुताई बुआई में उनको खाद लेने में दिक्कत होती थी।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि योजनाओं के जरिए आपको जनता,
हमने uttar pradesh में भ्रष्टाचार को कम किया है, अधिकतम हमने उस पर अपना नियंत्रण पाया है। प्राथमिक शिक्षा और प्राथमिक स्वास्थ्य में हमने सुधार किया है। आगे
कह रहे हैं कि योजनाओं के जरिए आप वापसी करने वाले हैं। आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इन सबको लेकर? आप सबको लेकर एक टिप्पणी रखिएगा।
देखिए, uttar pradesh को सभी पार्टियों ने लूटने का काम किया है, ठीक है। और बुलेट ट्रेन, सुनिए, बुलेट ट्रेन और बनारस को क्योटो हम नहीं बनाएंगे। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पे आम आदमी की बुनियादी ढांचों के काम करेंगे और साथ ही लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने के लिए महाराष्ट्र पुलिस के तर्ज पर uttar pradesh पुलिस में सुधार किया जाएगा।
महाराष्ट्र पुलिस की तर्ज पर,
हाँ, uttar pradesh पुलिस में सुधार।
ठीक है, वहां का मुंबई पुलिस कमिश्नर खैर अभी फरार बताए जा रहे हैं। ठीक है, चलिए, तो ये कार्यक्रम था। आखिरी में जाते जाते इनसे एक कमेंट ले लेते हैं। क्या कह रहे हो?
अब ये समाजवादी वाले बैठे, इनको बैठा लो पहले। हमारा हमारा इनको एक आम मतदाता पूछ रहा है, यहाँ की आम मतदाता पूछ रहा है कि भग, भगवान राम चौदह वर्षों के लिए वनवास गए, सत्ता किसी ने की।
बात रखिए, बात रखिए।
लेकिन जब रामचंद्र जी वापस आ गए हैं तो चौदह हजार वर्ष सत्ता नहीं करेंगे, क्या इनसे जवाब है?
ठीक है, चलिए, आपने बहुत खूबसूरती के साथ अपना सवाल रखा। आप सभी नेतागण का यहाँ पर मौजूद होने के लिए, हमारे सवाल सवालों का जवाब देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही आगे सम्मानित जनता का भी बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार कार्यक्रम समापन से पहले तालियां हो जाए। और इसके साथ ही एक बात बताना चाहेंगे कि जो यात्रा है हमारी वो लगातार इसी तरह से यथावत जारी है। ये हरदोई की जनता थी जहां पर आज हम मौजूद थे। यहाँ पर हमने कार्यक्रम को किया और कार्यक्रम को करने के साथ साथ हमने ये जानने की कोशिश की कि यहाँ पर दरअसल मुद्दे क्या हैं और मुद्दों पर क्या कुछ बातचीत हो सकती है। समस्याओं के साथ साथ समाधान पर भी बात की गई। तमाम नेतागण मौजूद थे, तमाम जनता मौजूद थी जिनसे हमने बातचीत की और जानने की कोशिश की कि हरदोई में आखिर जो सियासी हलचल है वो क्या कुछ कहती है। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद। हमारी चुनावी यात्रा यथावत जारी है। हरदोई की सदर विधानसभा क्षेत्र की ये सीट है, सपा का गढ़ भी इसको माना जा सकता है। ग्रामीण क्षेत्रों में सब सुनहरा है।
जिन्होंने हिंदुस्तान की गरीब मजदूर आवाम को सड़कों पर रातों रात मरने के लिए छोड़ दिया, उनके मुंह से हाईवे बनने की बात अच्छी नहीं है। और जनता ये जानती है कि भाजपा को हराइए, पेट्रोल डीजल और रसोई गैस में आप सब्सिडी और छूट पाइए।
कांग्रेस और बसपा वो टुकटवा पार्टी बन के रह गए।
समाजवादियों को कि जाएं तो जाएं किस रैली में, किस रथ पे सवार हो। दरवाजे खुले हैं लेकिन चाचा साथ आए कहाँ है, ऑफिशियल रूप से कहाँ है? पार्टी को छोटा दल मान रहे हैं, बड़ा दल मान रहे हैं, गठबंधन करेंगे नहीं करेंगे? आप तो बीजेपी के साथ थे, विचारधारा आपकी हिंदुत्व वाली थी, लेकिन अब आप कांग्रेस के साथ चले गए।
तो ये अटल जी के भी नहीं रहे हैं।
अस्सी रुपये में पेट्रोल हवाई जहाज का मिल रहा है।
कहाँ डलता है अस्सी रुपए में हवाई जहाज का पेट्रोल? 2017 में जब uttar pradesh में उनकी सरकार आई उसके बाद से दंगे देखिए बिल्कुल शून्य हो चुके हैं, लेकिन उससे पहले कितने दंगे होते थे। अभी जो मौतें हो रही है, कस्टोडियल डेथ्स जो हो रही है, उस पर क्या कहेंगे?